दिन भर काम करने के पश्चात तारकोल के कारखाने में काम करने वाले वे श्रमिक शाम को खुशी खुशी वापस आए। उनकी आवाज़ से माँ जाग गई और जम्हाई लेती हुई और मुस्कुराती हुई साइबान से बाहर निकली। तुम लोग कार्य कर रहे थे और मैं रानी साहिबा की तरह सो रही थी, उसने बड़ी ममता से उन्हें देखकर कहा। तुम्हें इसके लिए क्षमा किया जा सकता है, रिबिन ने जवाब दिया। थकावट की वजह से उसकी सारी तेज़ी खत्म हो गई थी और अब वो पहले से ज़्यादा शांत था। इग्नात, उसने कहा, चाय बनाने के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? हम लोग बारी बारी से घर गृहस्थी का काम करते हैं। आज हमें खिलाने पिलाने की बारी इग्नात की है। आज यदि कोई मेरे बदले काम कर दे तो मुझे बहुत खुशी होगी। इग्नात ने आग जलाने के लिए सूखी टहनियाँ और खपच्चियाँ बटोरते हुए कहा। तुम समझते हो कि अकेले तुम्ही को मेहमानों से बात करने का चाव है? येफिन ने सोफिया के पास बैठते हुए कहा। इग्नात, मैं तुम्हारी सहायता करूँगा, याकोव ने कहा। साइबान में जाकर वो एक डबल रोटी उठा लाया और उसके टुकड़े काटकर मेज पर रख दिए। सुनते हो? येफिन बोला। कोई खांस रहा है। रिबीन ने कान लगाकर सुना तथा सिर हिला दिया। वही है, जीता जागता सबूत आ रहा है, उसने सोफिया को समझाते हुए बताया। अगर मेरा बस चलता तो मैं शहर जाकर बाज़ार के बीच चौराहे पर खड़ा कर देता उसे, ताकि लोग उसकी बात सुन सकें। उनकी भी बस एक ही रट है, लेकिन लेकिन वो ऐसी बात है जिसे सब लोगों को जानना चाहिए। गोधूली बेला के साथ साथ निस्तब्धता भी बढ़ती गई। लोग अब अधिक धीमे स्वर में बोल रहे थे। सोफिया तथा माँ उन लोगों को देख रही थी। वे सब बहुत धीरे धीरे काम कर रहे थे। उन पर एक अनोखा शैथिल्य छाया हुआ था और वे लोग भी उन दोनों औरतों को देख रहे थे। एक लंबा सा आदमी लकड़ी के सहारे झुककर चलता हुआ जंगल में से निकला। उसके हाँफ हाँफ कर सांस लेने की आवाज़ सब व्यक्ति को सुनाई दे रही थी। लो मैं आ गया, उसने कहा और कहते ही उसे खांसी का दौरा पड़ गया।
वो एक फटा हुआ कोट पहने था, जो ज़मीन तक लटक रहा था। उसकी पिचकी हुई गोल टोपी में से पीले पीले सीधे बालों की लटें बाहर निकली हुई थी। उसके हठीले पीले चेहरे पर भूरे रंग की दाढ़ी थी। उसके होंठ पर हर समय खुले रहते थे और उसकी आँखें यद्यपि बहुत अंदर को धसी हुई थी, फिर भी उनमें एक अजीब चमक थी। रिबीन ने उसका परिचय सोफिया से कराया तो उसने कहा, <laughs> मैंने सुना है आप लोग किताबें लाई हैं। जी, सोफिया ने उत्तर दिया। हाँ हाँ बहुत बहुत धन्यवाद सब लोगों की ओर से। वे लोग अभी तक सच्चाई को समझ नहीं पाए हैं, मगर मैं जो कि उस सच्चाई को जानता हूँ, इसलिए उसकी तरफ़ से आपको धन्यवाद देता हूँ। वो जल्दी जल्दी हाँफ हाँफ कर साँसें ले रहा था। मानो न जाने कितने रोज बाद सांस लेने का अवसर मिला हो। बोलते बोलते वो बीच में रुक जाता था तथा कोट्स के बटन बंद करने के लिए अपने सीने पर पतली पतली उंगलियाँ दौड़ाने लगता था। इतनी देर से जंगल में निकलना तुम्हारे लिए उचित नहीं। वृक्षों की वजह से हवा नम और भारी हो जाती है, सोफिया बोली। अब मेरे लिए कोई भी चीज़ अच्छी नहीं रह गई है। उसने खांसते हुए कहा, अब, अब तो मेरे लिए बस मौत ही अच्छी है। उसकी आवाज़ सुनकर बड़ी तकलीफ़ होती थी तथा उसकी पूरी आकृति को देखकर दिल में असीम करुणा और लाचारी की भावना जागृत होती थी, जिससे एक अजीब सी झुंझलाहट पैदा होती थी। वो अपने घुटने मोड़कर एक पीपे पर इस तरह बैठा, मानो उसे डर हो कि कहीं घुटने टूट ना जाएँ, और उसने माथे का पसीना पोंछा। उसके रूखे केश नीचे लटक रहे थे, मानो किसी मुर्दे के बाल हों। आग की लपटें भड़कने लगी। अचानक ऐसा मालूम हुआ कि हर चीज़ एकाएक चौंक कर कांपने लगी। झुलसी हुई परछाइयाँ जंगल की तरफ़ भाग चली। आग के ऊपर इग्नात के भरे भरे गालों वाला चेहरा धमक उठा। आग की लपटें शांत हो गईं। धुएँ की बू आ रही थी। धीरे धीरे उस खुले मैदान में अंधेरा और खामोशी छा गई।
ऐसा आभास होता था कि उस बेचारे आदमी की कहानी सुनने के लिए सारा माहौल कान लगाए बैठा था। मैं अब भी आप लोगों के काम आ सकता हूँ। एक काफ़ी बड़े गुनाह के सबूत की तरह। मुझे देखिए, मेरी आयु अभी अट्ठारह साल की है और मैं मर रहा हूँ। अब से दस बरस पहले मैं बड़ी सरलता से पूरे पाँच मन का बोझ उठा लेता था। मुझे पूरा यकीन था कि मेरे जैसा हट्टा कट्टा आदमी सत्तर बरस की उम्र तक तो जीवित रहेगा ही। मगर उसके बाद मैं सिर्फ़ दस साल और ज़िंदा रहा। और अब अब सब खत्म हो चुका है। मेरे मालिकों ने मुझे लूट लिया। मेरी ज़िंदगी के चालीस साल मुझसे लूट लिए। चालीस साल। इसको बस एक ही धुन है। रिबिन ने भारी आवाज़ में बताया। आग फिर भड़क उठी। पहले से भी अधिक तेज़ी और तेज़ी के साथ एक बार फिर परछाइयाँ भागकर जंगल की ओर आ गई और वापस आकर खामोश आग के चारों ओर एक भयानक नाच नाचने लगी। गीली लकड़ियाँ चटक रही थीं तथा उनमें से सी सी की आवाज़ आ रही थी। पेड़ों की पत्तियाँ गर्म हवा के झोंकों से कानाफूसी कर रही थी। लाल और पीली लपटें आपस में खेल रही थी। कभी कभी एक दूसरे से लिपट जाती और कभी अचानक मुड़कर चारों तरफ़ चिंगारियाँ बिखेर देती। एक सुलगती हुई पत्ती हवा में उड़ी और रात के अंधेरे में आकाश पर चमकते हुए तारों से मुस्कुराकर नीचे चिंगारियों की ओर देखा। मानो उसे ऊपर बुला रहे हों। मेरी धुन है। ये वो धुन है जिसे हज़ारों व्यक्ति बिना समझे अल्पाते रहते हैं। उनकी कठिनाई दूसरों के लिए सबक है। कितने लोग कार्य करते हुए अपाहिज होकर भूखे मर जाते हैं। उससे फिर खांसी का दौरा पड़ गया और वो खांसते खांसते दोहरा हो गया। याकोव ने एक बाल्टी में क्वास पेय तथा हरे प्याज की एक गट्टी लाकर मेज पर रख दी।
सवेली, लो, मैं तुम्हारे लिए दूध लाया हूँ, वो बोला। सवेली ने अपना सिर हिला दिया, लेकिन याकोव उसकी बाह पकड़कर उसे मेज के पास खींच लाया। तुमने इसे यहाँ क्यों बुलाया? सोफिया ने रिबीन को डांटते हुए कहा यह किसी भी क्षण मर सकता है। मैं जानता हूँ, रिबीन ने सहमति ज़ाहिर की, लेकिन जब तक इसमें दम है, तब तक इसे बोलने दो। इसकी पूरी ज़िंदगी तो यूँ ही व्यर्थ कुर्बान हो गई। अब एक नेक काम के लिए थोड़ी सी परेशानी और सहन कर लेगा तो क्या हुआ? ठीक है, कोई फ़िक्र की बात नहीं है। तुम्हें इसमें मज़ा मिलता है, सोफिया ने कहा। रिबिन ने कनखियों से उसे देखा तथा गंभीर स्वर में बोला, आप जैसे शरीफ लोगों को सलीब पर कराते हुए ईसा मसीह की तारीफ़ करने में आनंद मिलता है, लेकिन हम लोग इस आदमी की स्थिति देखकर सबक लेना चाहते हैं और यही चाहते हैं कि आप भी सबक लें। माँ ने चिंतित स्थिति में एक बौह चढ़ा ली। बस काफ़ी हो चुका, उसने कहा। वो रोगी जो अब मेज के निकट बैठा था, फिर बातें करने लगा। अगर इंसान से इतना कार्य क्यों लिया जाए? किसी से उसकी ज़िंदगी क्यों लूट ली जाती है? मैं नेफेदो फैक्ट्री में काम करता था। मेरे मालिक ने एक एक्ट्रेस को हाथ मुँह धोने के लिए सोने का तसला और सोने का बेड पैन दिया था। मेरी ताकत और मेरी ज़िंदगी सब बेड पैन में चली गई। मैंने अपनी ज़िंदगी उसी बेड पैन के लिए कुर्बान की। एक व्यक्ति ने मुझसे काम लेते लेते मेरी जान ले ली, ताकि अपनी रखेल को मेरे खून की कुर्बानी देकर खुश रख सके। उसने मेरा खून बेचकर उसके लिए सोने का बेड पैन खरीदा। हम्म। इंसान की शक्ल सूरत भगवान जैसी बनाई गई है, येफिम ने तिरस्कार से कहा, और यहाँ उसके साथ ये बर्ताव हो रहा है।
तो फिर खामोश न रहो, रिबीन ने मेज पर हाथ मारते हुए कहा। सहन न करो, याकोव ने ज़ोर से कहा। इग्नात हंस दिया। माँ ने देखा कि ये तीनों लड़के भूखी आत्माओं की कभी भी शांत न होने वाली उत्सुकता के साथ सवेली की बातें सुन रहे थे। और जब कभी रिबीन वार्तालाप करता था, तब वे उसके मुख को परेशानी से देखते रहते थे। सवेली की बातें सुनकर उनके चेहरों पर व्यंग का एक अनोखा सा भाव आ गया। ऐसा आभास होता था कि उन्हें रोगी से कोई सहानुभूति नहीं है। क्या ये सच कह रहा है? माँ ने सोफिया की तरफ़ झुककर चुपके से पूछा। हाँ सच है, सोफिया ने ऊँचे स्वर में उत्तर दिया। इन उपहारों की खबर तो मास्को में अखबारों में भी छपी थी। किंतु अपराधी को कभी दंड नहीं मिलता, रिबिन ने अपनी आवाज़ में कहा। उसे दंड मिलना चाहिए। उसके सम्मुख लाकर उसे बोटी बोटी उड़ा देना चाहिए। उसका सड़ा हुआ गोश्त कुत्तों को खिला देना चाहिए। अरे, जनता जनता जब उठ खड़ी होगी तो वो काफ़ी भयानक सजा देगी उसे। लोगों ने जो परेशानियाँ उठाई हैं, उसके दाग धोने के लिए उसे बहुत रक्त बहाना पड़ेगा। और ये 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 उनका अपना खून होगा। उनकी नसों से निचोड़ा हुआ खून होगा। इसलिए उन्हें हक होगा कि वे इस खून का जो चाहे करें। मुझे जाड़ा लग रहा है। रोगी बोला। याकूब ने सहारा देकर उसे उठाया और आग के पास ले जाकर बैठा दिया। अब आग तेज चल रही थी और उसके चारों तरफ़ अस्पष्ट आकृतियाँ वाली परछाइयाँ नाच रही थी तथा स्पष्ट लपटों की उल्लासमय क्रीड़ा देख रही थी। सवेली एक कटे हुए पेड़ के ठूठ पर बैठ गया और उसने अपने सूखे हुए हाथ आगे की ओर फैला दिए। उसके हाथ इतने सूखे हुए और दुर्बल थे कि आग की रोशनी उसके पार होकर झलक रही थी। पुस्तकों से यह बात इतनी अच्छी प्रकार समझ में नहीं आती। रिबिन ने सिर हिलाकर रोगी की ओर इशारा करते हुए सोफिया से कहा, जब कोई आदमी मशीन पर काम करते हुए मर जाता है या उसका अंग काट जाता है तो कह दिया जाता है कि दोष उसी का था। मगर जब किसी आदमी का एक एक बूंद रक्त निचोड़ लिया जाता है तो उसे भोग की तरह फेंक दिया जाता है और फिर उसके लिए कोई बहाना नहीं बनाया जाता। ये बात मेरी समझ में नहीं आती।
कि आखिर इंसान को केवल आनंद लेने के लिए सता सता कर क्यों मार डाला जाए? आखिर लोगों को सताया क्यों जाता है? हम सब लोगों को क्यों सताया जाता है? केवल मज़ा लेने के लिए, सिर्फ़ अपना जी प्रसन्न करने के लिए, सिर्फ़ इसलिए कि इस पृथ्वी पर कुछ लोग ऐश कर सके। इंसान के खून के बदले चाहे जो खरीद सके। एक्ट्रेस घुड़दौड़ के घोड़े, चांदी के छुरो काटे, सोने के तश्तरियाँ, अपने बच्चों के लिए महँगे महँगे खिलौने ला सके। मालिक कहता है, काम करो, ज़्यादा से ज़्यादा काम करो, ताकि मैं तुम्हारी मेहनत से अपनी प्रेमिका के लिए सोने की सिलफची खरीद सकूँ। इन सब बातों को सुनते हुए माँ को ऐसा आभास हुआ कि पावेल और उसके साथियों ने जो रास्ता अपनाया था, वो रात के अंधेरे में जगमगा उठा। खाना खाकर वे सब व्यक्ति जाकर आग के चारों तरफ़ बैठ गए। आग की लपटें भूखे भेड़ियों की भांति लकड़ी के कुंदों पर झपट रही थी। उनके पीछे अंधेरे की एक दीवार खड़ी थी, जिसने जंगल और आकाश सबको छुपा लिया था। रोगी बैठा आँखें फाड़े आग को घूर रहा था। वो निरंतर खांस रहा था और इस तरह काँप रहा था। मानो उसके बचे कुचे प्राण बीमारी से जर्जर जिस्म से बाहर निकलने को व्याकुल हो रहे हों। लपटों की रोशनी उसके चेहरे पर पड़ रही थी। फिर भी उसने बेजान मुख पर जीवन का कोई निशान दिखाई नहीं देता था। केवल उसकी आँखें एक बुझती हुई अग्नि की रोशनी थी। सवेली, चलो साहिबान में चलकर बैठते हैं, याकूब ने सिर झुकाकर उससे कहा। क्यों? <coughs> रोगी ने बड़ी कठिनाई से पूछा। मैं यहीं बैठूँगा, फिर मुझे लोगों से मिलने का अवसर कहाँ मिलेगा? <laughs> उसने चारों तरफ़ नज़र दौड़ाई और कुछ देर रुककर सूखी हँसी हंसकर बोला, <laughs> तुम लोगों के निकट रहना मुझे अच्छा लगता है। <laughs> जब मैं तुम लोगों को देखता हूँ तो मुझे तो मुझे आशा होती है कि तुम लोगों से यह संभव है कि तुम उनसे बदला ले सको, जिन्हें दूसरों के लोभ ने लूट कर मार डाला। किसी ने उसकी बात का उत्तर नहीं दिया और वो शीघ्र ही सो गया। उसका सिर निढाल होकर उसकी छाती पर झुक गया।
यहाँ आकर इसी प्रकार की बेतरह बातें करता है और सदा एक ही बात के बारे में बोलता रहता है। खाल खींच लेने के इस भयानक खेल के विषय में। रिबिन ने उसकी तरफ़ देखते हुए धीरे से कहा हम्म, इसके रोम रोम में यही एक बात बसी हुई है। कोई दूसरी बात इसे सुझाई ही नहीं देती। मानो इसके नेत्रों पर ये बात चिपका दी गई हो। वो और देखे भी क्या? माँ ने कुछ सोचते हुए बताया। जब प्रतिदिन लोग काम करते करते अपनी जान इसलिए देते हैं कि उनके मालिक दुनिया भर की फालतू बातों पर पैसा लुटा सकें तो फिर और देख भी क्या सकता है कोई? उसकी बातें सुनते सुनते हृदय उगता जाता है। इग्नात ने धीमे से स्वर में कहा, जो एक बार सुन ले, वो कभी भूल नहीं सकता। मगर वो सदा इसी की रट लगाए रहता है। इस रट में सब वस्तुएँ समाई हुई हैं। सारी ज़िंदगी का निचोड़ है। रिबीन ने गंभीरता पूर्वक कहा, इस बात को हमें जानना चाहिए। <clears throat> मैं दर्जनों बार उसकी राम कहानी सुन चुका हूँ। फिर भी फिर भी कभी कभी मेरे मन में शंका उठती है। कभी कभी ऐसी घड़ियाँ भी आती हैं जब ये यकीन करने को जी नहीं चाहता कि लोग इतने नीच और बदमाश होते हैं। जब अमीर, गरीब सब अच्छे लगते हैं। अमीरों को भी गलत रास्ते पर लगा दिया जाता है। कुछ लोग कुछ लोग अपनी ज़रूरत में अंधे होते हैं, अपनी लालच में। यही असली बात है। हम सोचने लगते हैं, हम सोचते रहते हैं। मेरे भाइयों, अपनी आँखों को खोलो, ईमानदारी से सोचो, अपनी पूरी बुद्धि लगाकर सोचो।
रोगी ने बैठे बैठे एक झोंका लिया, आँखें खोल दी, फिर ज़मीन पर लेट गया। याकोव चुपचाप उठकर साइबान में गया और जल्दी ही एक भेड़ की खाल लेकर लौटा। जोस ने अपने भाई को उड़ा दी और फिर जाकर सोफिया के पास बैठ गया। आग की हंसती खेलती लपटें चारों तरफ़ से बैठी हुई आकृतियों को आलोकित कर रही थी तथा उन लोगों की गंभीर आवाज़ें लपटों की सरसराहट तथा लकड़ियों के चटकने की शांत आवाजों में विलीन हुई जा रही थी। अपने जीने के अधिकार के लिए सारी दुनिया की प्रजा के संघर्ष के विषय में, पुराने जमाने में जर्मनी के किसानों के विद्रोह के बारे में, आयरलैंड के लोगों की दुर्दशा के विषय में और आज़ादी के संघर्ष में फ्रांसीसी मजदूरों की वीरता के बारे में सोफिया ने उन्हें बताया। रात की मखमली चादर ओढ़े हुए इस वन में, इस छोटी सी खुली हुई जगह में, जिसके चारों ओर पेड़ों की दीवारें खड़ी थी और ऊपर आकाश का शामियाना लगा था, जहाँ आग की रोशनी हो रही थी और हैरान करने वाले तथा द्वेषपूर्ण परछाइयाँ जिसे घेरे खड़ी थी, ऐसी घटनाओं की कहानी सुनाई जा रही थी, जिन्हें नीच धनी लोगों की दुनिया की नींव हिला दी थी। सच्चाई और अमीरी के लिए लड़ने वालों के नाम लिए गए और ऐसा आभास हुआ, मानो एक एक करके धरती की पूरी जातियों के लोग लड़ाई के थके हारे और खून में लथपथ सामने से गुजरे। सोफिया का स्वर धीमा और भारी था। ये आवाज़ अतीत की गहराइयों से आती हुई प्रतीत होती थी। जो लोग दूसरे देशों में अपने भाइयों की ये कहानी बड़े ध्यान से चुपचाप सुन रहे थे, उनके दिलों में उसकी आवाज़ उम्मीद और विश्वास जागृत कर रही थी। सोफिया के पीले दुबले पतले चेहरे को बड़े गौर से देखते हुए उन्हें संसार की सभी जातियों को पुनीत ध्येय, स्वतंत्रता के लिए बराबर संघर्ष करने का ध्येय ज़्यादा अच्छी तरह समझ में आने लगा। उन्हें ये मालूम हुआ कि उनके अपने ख्वाब और आकांक्षाएँ भी वही थीं जो सुदूर अतीत में रहने वाली अनजान जातियों की थीं और उस अतीत काल और वर्तमान काल के मध्य इतिहास का काला रक्त रंजित पर्दा पड़ा हुआ था। अपने जज्बातों और विचारों में उन्होंने सारे विस्तृत संसार से संपर्क स्थापित कर लिया था।
और दुनिया में उन्हें ऐसे दोस्त मिले जो पृथ्वी पर न्याय का राज्य स्थापित करने के सूत्र में एकबद्ध थे और जो कठिनाइयाँ वे उठा रहे थे और अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए जो खून वे बहा रहे थे, उसने उनके इस मज़बूत निश्चय को पुनीत बना दिया था। दुनिया की सारी जनता के लिए आत्मिक संबंध की एक नई भावना जागृत हुई। विश्व को मानो एक नया हृदय मिल गया, एक ऐसा हृदय जिसमें हर बात को जानने, हर वस्तु को समझने की जिज्ञासा का स्पंदन था। एक दिन आएगा जब हम सब देशों के श्रमिक खड़े होंगे और कहेंगे, बस, बहुत हो चुका। अब हम ऐसा जीवन सहन करने को तैयार नहीं। सोफिया ने दृढ़ विश्वास के साथ कहा। उस समय उन लोगों की डावाडोल शक्ति जो केवल अपने लोभ के कारण ही ताकतवर हैं, चकनाचूर हो जाएगी। उनके पाँव तले ज़मीन खिसक जाएगी और उनका कोई भी सहारा नहीं रह जाएगा। हम्म, सच है। रिबिन ने सिर झुकाए हुए कहा। अगर हम अपना सब कुछ न्यौछावर करने को तैयार हो जाए तो ऐसा कोई भी कार्य नहीं जो हम नहीं कर सकते। माँ अपनी भवें तैयार ताने हुए और होठों पर सुखद आश्चर्य की मुस्कुराहट लिए सोफिया की बातें सुन रही थी। उसने देखा कि सोफिया की आदत के विपरीत उसके व्यवहार में जो एक आकस्मिकता, उच्च श्रृंखलता और उद्विग्नता थी, वो इस वृतांत के कौतूहलपूर्ण शांत प्रवाह में गायब हो गई। माँ को रात की निस्तब्धता, आग की लपटों की क्रीड़ा और सोफिया का मुख सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा था। मगर सबसे अच्छा उसे ये लग रहा था कि किसान कितने गौर से उनकी बातें सुन रहे थे। वे दम साधे बिल्कुल चुपचाप खड़े थे। वे यही चाहते थे कि इस वृतांत के निर्बाध प्रवाह में कोई बाधा न आए। वे भय खा रहे थे कि ये ज्योतिर्मय सूत्र जो बाकी संसार के साथ उनका संबंध जोड़ रहा था, कहीं टूट ना जाए। बीच बीच में उनमें से कोई उठकर बड़ी सावधानी से आग में लकड़ी डाल देता था और उसमें से निकलने वाली चिंगारी की बौछार और धुएँ के बादलों से औरतों को बचाने के लिए अपना हाथ ज़ोर ज़ोर से हिलाता जाता था। एक बार योकोव उठा और उसने धीरे से कहा जरा एक मिनट। वो भागकर साहिबान में गया और ओढ़ने के लिए कुछ लेता आया।
जो उसने और इग्नात ने खामोशी से मेहमानों के कंधे और घुटनों पर डाल दिया। सोफिया बोलती रही। उसने विजय के दिन की तस्वीर खींची और सुनने वालों के दिल में आत्मविश्वास की भावना जागृत की। उनमें यह चेतना उत्पन्न की कि उन लोगों के साथ उनका एक अटूट संबंध है, जो मोटी तोंदों वालों की मूर्खतापूर्ण ख्वाहिश को पूरा करने के लिए अपना खून पसीना एक करते हैं। सोफिया के अल्फाजों ने माँ को उत्तेजित नहीं किया, बल्कि उनसे जो भातृत्व की भावना उत्पन्न हुई, उसके कारण मेहनत करने वालों को प्यार और सच्चाई और ईमानदारी से सोचने की सूचना देते थे। हम्म, भगवान इनका भला करे। उसने आँखें बंद कर कर अपने दिल में सोचा। जब सोफिया ने अपनी बात समाप्त की, उस वक्त सवेरा हो रहा था। उसने मुस्कुराकर अपने चारों ओर खुशी से दमकते हुए विचारशील चेहरों को देखा। हम्म अब हम लोगों को चलना चाहिए, माँ बोली। हम्म चलना चाहिए, सोफिया ने थकी सी आवाज़ में जवाब दिया। किसी लड़के ने लंबी सांस भरी। बड़ा बुरा है कि तुम लोगों को जाना है, रिबिन ने असाधारण कोमलता के साथ कहा। हम्म आपकी बातें सुनना बड़ा अच्छा लगता है। लोगों में चेतना पैदा कर देती है। वे सब एक हैं। काफ़ी बड़ी बात है। जब आदमी ये समझने लगता है कि लाखों दूसरे लोग भी उसी चीज़ के लिए लड़ रहे हैं तो उसके दिल में बड़ा प्यार उमड़ आता है और प्यार की ताकत बहुत बड़ी होती है। हाँ तुम प्यार करो और दूसरे लोग तुम्हारे चूतड़ पर ठोकरें मारते रहे, येफिम ने उठते हुए हंसकर कहा। मिखाइलो काका, इससे पहले कि कोई इन्हें यहाँ देखे, इन व्यक्तियों को यहाँ से चल देना चाहिए। जैसे ही हम लोग ये किताबें बांटना शुरू करेंगे, वैसे ही हाकिम लोग ये तलाश करने लगेंगे कि किताबें लाया कौन था। कोई कह देगा, याद है वो दो नारियाँ जो तीर्थ यात्रा पर इधर आई थी? माँ, तुमने इतनी तकलीफ़ की, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। रिबिन बीच में ही बोल उठा। जब भी मैं तुम्हारी तरफ़ देखता हूँ तो पावेल के बारे में सोचता रहता हूँ। तुम भी तुम भी बहुत अच्छा काम कर रही हो। उस वक्त उसका व्यवहार बड़ी नरमी का था। वो बड़ी हार्दिकता से दांत खोलकर मुस्कुरा रहा था। हवा ठंडी थी, पर वो बिना कोट पहने और तथा अपनी कमीज के बटन खोले खड़ा था। उसका सीना खुला हुआ था। माँ का दिल तारीफ़ से भर उठा। कुछ ओढ़ लो, माँ ने बड़ी ममता के साथ कहा। ठंडक है।
मेरे दिल में गर्मी है माँ, उसने उत्तर दिया। तीनों लड़के आग के पास खड़े खामोशी से बातें सुनते रहे और वो रोगी भेड़ की खाल में कोट में लिपटा हुआ, उसके पाँव के पास लेटा हुआ, सो रहा था। आसमान पर अंधकार छटने लगा, परछाइयाँ गायब होने लगी और सूरज निकलने के पूर्वाभास से पत्तियाँ हिलने लगी। अच्छा तो अब फिर कब भेंट हो कौन जाने? रिबिन ने सोफिया की ओर हाथ बढ़ाते हुए कहा हम्म, शहर में आपको तलाश करना हो तो कैसे ढूंढा जाए? तुम मेरा पता लगा लेना, माँ ने कहा। तीनों लड़के धीरे धीरे सोफिया के पास आए और कुछ सिट पिटाकर शिष्टता से उससे हाथ मिलाया। यह साफ़ था, कितना सुखद और दोस्तीपूर्ण था यह उल्लास और यह भावना उनके लिए इतनी नई थी कि वे सिट पिटा गए। रात के जागरण की वजह से उनकी आँखों में मुस्कुराते हुए वे खामोशी से सोफिया को घूरते हुए पाँव बदलते रहे। जाने से पहले थोड़ा सा दूध क्यों नहीं पी लेते? योकोव ने पूछा। नहीं है, इग्नात ने खिसियाकर अपने बाल पीछे करते हुए कहा। मुझसे गिर गया। तीनों लड़के हंस पड़े। यद्यपि वे दूध की बातें कर रहे थे, लेकिन माँ समझ गई कि वे किसी और ही बात के बारे में सोच रहे हैं। उनके दिल उसके और सोफिया के प्रति सहृदयता से भरे हुए थे। वे उनके लिए शुभकामनाएँ कर रहे थे। सोफिया ने भी यही अनुभव किया। वो कुछ झेप गई और नम्रतावश सिर्फ़ इतना ही कह सकी। साथियों, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। लड़कों ने एक दूसरे को इस तरह देखा, मानो सोफिया के शब्दों ने सहसा उनमें प्रेरणा फूंक दी हो। रोगी ज़ोर से खांसा। अलाव में अंगारों की चमक समाप्त हो गई। अच्छा प्रणाम, किसानों ने धीरे से कहा। और ये सुख दुख भरा अल्फाज दोनों औरतों के कान में बहुत देर तक गूंजता रहा। सुबह हो रही थी। दोनों औरतें प्रातःकाल के धूमिल प्रकाश में जंगल के रास्ते पर धीरे धीरे आगे बढ़ती जा रही थी। कितना अच्छा रहा, माँ बोली। वो सोफिया के पीछे पीछे चल रही थी। बिल्कुल ख्वाब मालूम होता है। लोग सच्चाई को जानना चाहते हैं, सचमुच। बिल्कुल वही हालत है जैसे बड़े दिन को या ईस्टर वाले दिन सुबह शुरू होने से पहले गिरजाघर में होती है। अभी पादरी नहीं आया है। चारों ओर अंधेरा और एक अजीब सी खामोशी है। लेकिन धीरे धीरे लोग एकत्रित होते जाते हैं। पहले एक मूर्त के सामने मोमबत्ती जलाई जाती है, फिर दूसरी प्रतिमा के सामने।
धीरे धीरे अंधेरा छटता जाता है और ईश्वर का घर प्रकाश से भर उठता है। बिल्कुल सत्य कहा है आपने, सोफिया ने उल्लासित स्वर में कहा। अंतर बस ये है कि यहाँ भगवान का घर पूरा संसार है। पूरा संसार। माँ ने सिर हिलाकर कुछ सोचते हुए उसके अल्फाज दोहराए, काश ये सच होता। तुम इतनी अच्छी तरह बोली, इतनी अच्छी प्रकार की कि क्या कहूँ? मैं तो डर रही थी कि वे आदमी तुम्हें पसंद नहीं करेंगे। सोफिया एक पल तक चुप रही। जब आदमी उनके साथ होता है तो उसमें सादगी आ जाती है, सोफिया ने आखिरकार काफ़ी शांत भाव से गंभीर स्वर में कहा। वेरिबीन और उस रोगी तथा उन लड़कों के बारे में बातें करती हुई आगे बढ़ती गई, जिन्होंने सोफिया के बातों को बड़े ध्यान से सुना था, जो उनके सामने कुछ सिटपिटा भी गए थे और जिन्होंने उनके छोटे से छोटे विश्राम का ध्यान रखकर उनके प्रति कृतज्ञता प्रकट की थी। जल्दी ही वे खेतों में पहुँच गए और सूर्य उनका स्वागत करने को निकला। यद्यपि सूर्य अभी दिखाई नहीं दे रहा था, मगर उसने अपनी गुलाबी निर्मल किरणों का पंखा आकाश में खोल दिया था और घास पर पड़ी हुई ओस की बूंदें बसंत के पुलकित उल्लास के साथ अनेक रंगों में चमक उठी, चिड़िया जाग उठी और उन्होंने अपने हर्षित कलरव से प्रातःकाल के माहौल को मुखरित कर दिया। छोटे मोटे कौवे हवा में अपने भारी पंखों को मारते बराबर कांव कांव करते हुए उधर से गुजरे। कहीं ओरियोल परिंदों की सीटी जैसी आवाज़ सुनाई दी। दूर दूर तक खुली हुई जगहें दिखाई देने लगी। मानो निकलते हुए सूर्य का अभिनंदन करने के लिए पहाड़ों पर रात की चादर उतार दी गई हो। कभी कभी ऐसा होता है कि व्यक्ति बात करता है, लेकिन उसकी एक बात भी समझ में नहीं आती। अचानक वो कोई बहुत ही सीधा साधा अल्फाज कहता है और सारी बात साफ़ समझ में आ जाती है। माँ ने विचार मग्न होकर कहा, उस रोगी में यही बात थी। कारखाने में और दूसरी जगहों पर मजदूरों से जिस तरह काम लिया जाता है, उसके बारे में मैं बहुत कुछ सुन चुकी हूँ और मैं स्वयं भी बहुत कुछ जानती हूँ। लेकिन उसने जो कुछ कहा वो बहुत भयंकर था, बहुत शर्मनाक। हे ईश्वर, क्या ऐसा भी होता है कि लोग अपनी जान तक निकाल देते हैं? केवल इसलिए कि उनके मालिक उनके साथ ऐसा भयानक मज़ाक कर सके। यह सरासर अन्याय है। माँ के विचार इस आदमी की ज़िंदगी पर केंद्रित हो गए और उनकी स्मृति में न जाने कितने व्यक्तियों के चित्र घूम गए, जिनके बारे में उसने सुना था, पर जिन्हें वो भूल गई थी।
लगता है कि वे अपने पेट में इतने ज़्यादा ठूंस चुके हैं कि उन्हें अब मतली होने लगी है। काफ़ी दिन की बात है। गाँव का एक हाकिम था, जिसने हुक्म दे रखा था कि उसका घोड़ा जब भी गाँव से होकर गुजरे तो सब किसान झुककर घोड़े को सलाम करे और जो नहीं करता, उसे वो गिरफ़्तार करवा देता। वो ऐसा क्यों करता था? कोई कारण तो समझ में नहीं आता इसका। सोफिया धीरे धीरे एक गीत गुनगुनाने लगी, जिसमें प्रातःकाल की ताजगी और उल्लास था। माँ के जीवन की धारा एक विचित्र शांत गति से बहती रही। कभी कभी तो इस शांति पर उसे स्वयं भी आश्चर्य होता। उसका बेटा जेल में बंद था और वो जानती थी कि उसे कठोर दंड मिलेगा। फिर भी जब कभी वो इस बारे में सोचती, उसके मस्तिष्क में अंद्रेई और फ्योदोर तथा अन्य व्यक्तियों के बारे में चित्र घूम जाते। माँ की आँखों के आगे अपने पुत्र का चित्र घूमने लगा, जिसमें वे सभी सम्मिलित थे, जो जीवन के सुख दुख में उसके साथ थे। माँ उसके विषय में सोचने लगी और उसके जाने बिना ही ये ख्याल चारों दिशाओं में फैल गए। पतली पतली तेज किरणों की तरह वे हर जगह पहुँच गए और मानो सारी घटनाओं पर प्रकाश डालने के लिए और हर चीज़ को एक ही सूत्र में बाँध देने की कोशिश में इन विचारों ने हर चीज़ को छू लिया। इन भटकते हुए विचारों के कारण वो अपना ध्यान किसी एक चीज़ पर, विशेषतः अपने पुत्र को देखने की लालसा और उसके कारण हृदय में उठने वाली आकांक्षाओं पर केंद्रित न कर सकी। जल्दी ही सोफिया कहीं चली गई और पाँच दिन बाद जब वो लौटकर आई तो बहुत प्रसन्न और मग्न थी। आने के कुछ ही घंटे पश्चात वो फिर कहीं गायब हो गई और अब की बार दो हफ़्ते पश्चात वापस लौटी थी। ऐसा मालूम होता था कि वो उनसे जीवन की यात्रा बड़े बड़े गोल चक्करों में पूरा करती थी। कभी कभी वो अपने भाई के पास लौट आती थी और उसके आते ही पूरे घर में साहस तथा संगीत का संचार हो जाता था। माँ को संगीत में रुचि हो चली। जब वो कोई गाना सुनाती तो उसे ऐसा महसूस होता कि उसके सीने में गर्म लहरें उठकर उसके हृदय पर थपेड़े मार रही हैं। इन थपेड़ों से उसके दिल का स्पंदन और भी समान गति से चलने लगा और उसमें ऐसे विचार उत्पन्न होने लगे जो अच्छी तरह सींची गई पृथ्वी में गहराई तक जमे हुए बीजों की भांति संगीत के प्रभाव से बड़े सहज ढंग से अल्फाज सुंदर फूलों के रूप में प्रस्फुटित होते हैं।
माँ के लिए सोफिया का फूहड़पन असहनीय था। घर भर में उसके कपड़े, सिगरेट और सिगरेट की राख बिखरी रहती थी। सोफिया के क्रोधपूर्ण भाषण तो उसके लिए और भी असहनीय थे। निकोलाई जिस शांत विश्वास और कोमल गंभीरता के साथ बोलता था, उससे सोफिया का बोलने का ढंग बिल्कुल उल्टा था। उसे सोफिया ऐसी लगती थी कि जैसे किशोरावस्था में बड़े बूढ़ों की बराबरी करने की उत्सुकता दिखा रही हो, तथा इसी भावनाओं के अधीन वो दूसरों को ऐसे देखती थी जैसे वे अनोखे खिलौने हों। वो हमेशा श्रम के उदात्त स्थानों की बात करती थी, मगर अपने फूहड़पन की वजह से माँ को देखती थी और वो अपनी असहिष्णुता और निरंतर बहस करते रहने की वजह से दूसरों को सताती रहती थी। वो अंतर विरोधों का भंडार थी और इसलिए माँ सदा उसके साथ अपने व्यवहार में बहुत सतर्क रहती थी और उसके लिए माँ के हृदय में वो अपरिवर्तनशील सद्भावना नहीं थी जो निकोलाई के प्रति थी। दिन प्रतिदिन एक ही ढर्रे पर अपना जीवन गुजारते हुए भी वो हमेशा चिंताकुल रहता था। सुबह आठ बजे चाय पीता और अखबार पढ़कर माँ को खबर देता। उसकी बातें सुनते वक्त माँ के सामने आश्चर्यजनक स्पष्टता के साथ ये चित्र खिंच जाता कि जीवन का कुरु चक्र कितनी बेरहमी से लोगों को पीसकर धन दौलत में परिवर्तित कर देता है। उसने देखा कि निकोलाई और अंद्रेई में काफ़ी बातें एक जैसी थी। उक्रेनी की तरह ही वो भी लोगों के बारे में बिना किसी ईर्ष्या की बातें करता था। संसार की खराबियों के लिए वो भी सबको दोष देता था। पर नए जीवन के लिए उसकी आस्था न तो अंद्रेई जितनी दृढ़ थी, न उतनी चित्ताकर्षक ही। वो हमेशा एक सख्त और ईमानदार न्यायाधीश के गंभीर स्वर में बोलता था और यद्यपि भयानक बातों की चर्चा करते वक्त उसके होठों पर एक शर्मिंदगी भरी शांत मुस्कुराहट खेलती थी, मगर उसकी आँखों में एक कठोर भावहीन चमक होती थी। ये सब देखकर माँ बताने लगी कि वो कभी किसी को किसी बात के लिए माफ़ नहीं करेगा। वो माफ़ कर ही नहीं सकता। माँ को उस पर तरस आता था, क्योंकि वो जानती थी कि अपने आप को कठोर बनाने में कितना कष्ट होता था।
दिन प्रतिदिन वो उसे ज़्यादा चाहने लगी। नौ बजे वो काम पर चला जाता था। उसके चले जाने के पश्चात माँ घर स्वच्छ करती, खाना तैयार करती, नहा धोकर साफ़ कपड़े पहनती और अपने कमरे में बैठकर किताबों की तस्वीर देखती। उसने पढ़ना लिखना सीख लिया था, मगर उसे पढ़ने में इतनी मेहनत करनी पड़ती थी कि वो शीघ्र ही थक जाती और शब्दों को उनके सही क्रम में नहीं समझ पाती थी। किंतु तस्वीरें देखने में उसे बच्चों जैसा आनंद आता था। इन तस्वीरों ने उसके सामने एक नए और आश्चर्यजनक संसार का रहस्योद्घाटन किया, जिसे वो समझती थी और जो उसे न्याय संगत मालूम होते थे। उसकी आँखों के सामने बड़े बड़े शहर, खूबसूरत इमारतें, मशीनें, जहाज़, स्मारक और मनुष्य के हाथों की रची हुई अपार संपदा और वैविध्य से चौंका देने वाले प्रकृति के असंख्य अनुपम उपहारों की तस्वीरें आँखों के सामने आती गईं और अपनी अपार निधि तथा अक्षय सुंदरता से उसकी तृप्ति आत्मा में प्रेरणा का संचार करती रही। उसे पशु ज्ञान की चित्रावली देखने का बड़ा शौक था और ये किताब यद्यपि एक विदेशी भाषा में थी, फिर भी उससे उसे पृथ्वी की संपदा तथा सुंदरता और उसके विस्तार का स्पष्ट ज्ञान हो गया। दुनिया कितनी बड़ी है, एक रोज उसने निकोलाई से कहा। वो कीड़ों को खास रूप से तितलियों को देखकर बहुत खुश होती थी। वो उनके चित्र देखती और अचंभा करती। निकोलाई इवानोविच, कितनी खूबसूरत है ना, वो कहती। चारों तरफ़ कितनी खूबसूरती बिखरी पड़ी है, जिसका हमें पता भी नहीं है, जो हमारे सामने से निकल जाती है और हमें पता भी नहीं चलता। लोग इधर से उधर भागते फिरते हैं, न कुछ समझते हैं, न कुछ देखते हैं। उनके पास समय ही नहीं होता और न इच्छा। अगर हमें पृथ्वी की संपदा का ज्ञान होता और ये बिल्कुल मालूम होता कि उस पर कितने तरह के जीव रहते हैं तो हमारे जीवन में कितना सुख होता। और सब वस्तुएँ सबके लिए हैं, हर वस्तु हर एक के लिए है है ना? है तो निकोलाई ने मुस्कुराकर कहा और एक दूसरी सचित्र पुस्तक लाकर उसे दी। लोग बहुधा शाम को उससे मिलने आते थे। उसके मेहमानों में ये लोग होते थे, अलेक्सेई वासिलियेविच, काली दाढ़ी और पीले चेहरे वाला सुंदर सा आदमी, जो बहुत रौबदार और अल्पभाषी था। रोमान पेत्रोविच, जिसका सिर गोल था तथा उसके चेहरे पर मुहासे थे और जो हर किसी न किसी बात पर बड़ी लज्जा के साथ चित्रकारी भरता रहता था।
दनीलोविच, जो छोटे कद का दुबला पतला व्यक्ति था, जिसकी दाढ़ी नुकीली और आवाज़ बहुत ऊँची थी, वो फुर्तीला और बातूनी और खंजर की भांति तेज था। येगोर, जो सदा अपने आप पर, अपने साथियों पर और दिन ब दिन बढ़ते हुए रोग पर हंसता रहता था। दूसरे आदमी थे, जो दूर दूर से शहरों से आते थे। निकोलाई उनके साथ बड़ी देर देर तक शांत भाव से बातें करता। उसकी बातों के बारे में सदा एक ही रहता था, दुनिया की मजदूर जनता। वे जोश में आकर हाथ मिलाकर बहस करते थे और चाय बहुत अधिक पीते थे। कभी कभी जब वे बातें करते तो निकोलाई पर्चे लिखता और माँ बड़ी सावधानी से मसविदे के फटे हुए कागज़ इकट्ठा करके जला देती। उनके लिए चाय बनाने समय माँ को आश्चर्य होता कि वे ज़िंदगी और मेहनत कश जनता के विषय में उनके मध्य जल्दी से जल्दी सच्चाई का प्रचार करने और उनमें उत्साह भरने की सर्वोत्तम विधियों के बारे में कितने जोश से जानते थे और बातें करते थे। कभी कभी वे बहस करते करते क्रोधित भी हो जाते थे और एक दूसरे पर अपमानजनक आरोप लगाते थे, मगर बहस जारी रखते थे। माँ को ऐसा लगता था कि मजदूरों के जीवन को ये उससे ज़्यादा अच्छी तरह जानती है। उसे ऐसा अनुभव था कि जिस काम का उन्होंने बीड़ा उठाया था, उसकी विशालता को वो ज़्यादा अच्छा समझती थी और इसलिए वो उन्हें किंचित तिरस्कार की दृष्टि से देखती थी। जिस प्रकार कोई बड़ा आदमी उन बच्चों को पति पत्नी का नाटक खेलते हुए देखता है, जिन्हें उस बारे में मुसीबतों का कोई ज्ञान नहीं होता। अनायास ही वो उनके भाषणों की तुलना अपने पुत्र और अंद्रेई के भाषण से करने लगती और उसे उनमें साफ़ एक फ़र्क दिखाई देता, इसे वो आरंभ में नहीं समझ पाती थी। कभी कभी तो ऐसा लगता कि यहाँ लोग मजदूरों की बस्ती के मुकाबले ज़्यादा चिल्लाते थे। वे अधिक जानते हैं, इसलिए अधिक चिल्लाते भी हैं। वो उनके व्यवहार की व्याख्या इस तरह करती, मगर बहुधा उसे ये प्रयास होता था कि वे लोग जानबूझकर एक दूसरे को उत्तेजित करते थे और अपने उत्साह का दिखावा अधिक करते थे। मानो हर आदमी अपने साथियों के सामने यह सिद्ध कर देना चाहता हो कि उसके लिए सत्य की जितनी अहमियत है, उतनी दूसरों के लिए नहीं। कुछ लोग इस पर बुरा मान जाते और बारी बारी से यह सिद्ध करने के लिए कि वे ही सत्य के सबसे बड़े पुजारी हैं, भोंडे और कटु तर्कों का इस्तेमाल करते। हर व्यक्ति दूसरे से ऊँचा कूदने का प्रयत्न करता और माँ को इस पर बड़ी फ़िक्र होती और दुख होता।
वे पावेल और उसके साथियों को एकदम भूल ही गए हैं। वो कांपती हुई भवों और विनय भरी आँखों से उन्हें लगातार देखते हुए सोचती रहती। यद्यपि वो उन्हें न समझ पाती थी, फिर भी वो उनकी सारी बहसें बड़े गौर से सुनती। पर वो उनके शब्दों का तात्पर्य समझने की चेष्टा करती और उसके विषय में स्पष्ट बात करना चाहती। जब श्रमिकों की बस्ती में नेकी पर बहस होती थी, तब उसे बिना संकोच के एक अखंड चीज़ के रूप में स्वीकार किया जाता था। लेकिन यहाँ उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए जाते थे। वहाँ भावनाएँ ज़्यादा गहरी और दृढ़ होती जाती थी, जहाँ तर्क वितर्क से उन्हें खंड खंड कर दिया जाता था। यहाँ पुरानी चीज़ों को ढा देने की बातें अधिक की जाती थी। यहाँ तीव्र तर्क वितर्क से उन्हें खंड खंड कर दिया जाता था। यहाँ पुरानी चीज़ों को ढा देने की बातें अधिक की जाती थी। वहाँ भविष्य की कल्पना पर ज़ोर दिया जाता था। और यही कारण था कि उसके पुत्र और अंद्रेई के अल्फाज उसको अधिक प्रिय थे और ज़्यादा अच्छी तरह उसको समझ में भी आते थे। उसने देखा कि जब कोई मजदूर निकोलाई से मिलने आता था तो उनका बोलचाल का तरीका और व्यवहार ज़रूरत से ज़्यादा निसंकोच और उन्मुक्त हो जाता था। उसके चेहरे पर मिठास आ जाती थी और वो एक नए ही ढंग से बोलने लगता था। शायद ज़्यादा खुलकर साफ़ साफ़ शब्दों में या शायद अधिक बेपरवाही से। वो उस ढंग से बातें करने की चेष्टा कर रहा है कि वो आदमी उसकी बात जान ले। माँ सोचती, मगर इससे उसे इत्मीनान नहीं होता था। वो देखती थी कि मजदूर भी कुछ सकुचाया सा रहता है, जिसके भीतर किसी ने उसे जकड़ लिया हो, और इसलिए वो निकोलाई के साथ उतना खुलकर और सरलता से बात नहीं कर सकता था, जितना खुलकर वो उसकी जैसी साधारण श्रमिक औरत के साथ बातें करता था। एक बार जब निकोलाई कमरे से बाहर गया तो उसने वहाँ बैठे हुए एक मजदूर से कहा, तुम डरते क्यों हो? तुम कोई स्कूल बच्चे की भांति अपने अध्यापक को सबक सुनाने तो नहीं आए हो? मजदूर ने खीसे निकाल दी। अपनी संगत ना हो तो सभी का रंग फक पड़ जाता है। कुछ भी हो, वो हमारा जैसा मजदूर तो नहीं। कभी कभी शाशा भी आती। वो ज़्यादा देर नहीं रुकती थी और बिना हंसे या बिना मुस्कुराए केवल काम की बातें करती थी और चलते समय हमेशा माँ से कहती थी, पावेल मिखालोविच की क्या सूचना है?
अच्छा है, भगवान की दया से प्रसन्न है। उसे मेरा सलाम कहना। लड़की यह कहकर गायब हो जाती। एक बार माँ ने उसे शिकायत करते हुए कहा कि पावेल को इतने दिन से जेल में बंद रखा है, अंततः उस पर मुकदमा क्यों नहीं चलाया जा रहा? साशा की त्योरियों पर बल पड़ गए, मगर वो कुछ बोली नहीं, लेकिन उसकी उंगलियाँ फड़कने लगी। माँ का हृदय तो बहुत चाहता था कि वो उसे कह दे, मैं जानती हूँ कि तुम उसे प्रेम करती हो, मगर उसका साहस न होता। लड़की की गंभीर आकृति, उसके भिजे हुए होंठ, उससे बात कहने के रूखे ढंग के आगे कोई प्यार प्यार की बात कही ही नहीं जा सकती थी। आह भरकर माँ उसका बड़ा हुआ हाथ थाम लेती तथा कसकर दबा देती। मेरी बच्ची, तू भी कितने कष्ट में है, माँ सोचती। एक रोज नताशा आई। माँ को वहाँ देखकर बहुत खुश हुई। उसने माँ को प्यार किया। उसके बाद नताशा ने सहसा चुपके से कहा, मेरी माँ गुजर गई। बेचारी कितनी अच्छी थी। ये कहकर उसने अपना सिर झटका और शीघ्रता से अपनी आँखें पोंछकर बोली, बड़े दुख की बात है। अभी वो पचास वर्ष की भी नहीं थी। वो अभी और बहुत दिन ज़िंदा रह सकती थी। किंतु फिर उसने कहा, मैं सोचती हूँ कि जैसी ज़िंदगी वो बसर कर रही थी, उससे तो मौत ही अच्छी थी। वो सदा अकेली रही। कभी किसी ने उनसे प्रेम नहीं किया। किसी को उनकी ज़रूरत नहीं थी। और वो मेरे पिता की डांट फटकार से कांपती रहती थी। ये भी कोई ज़िंदगी है। लोग ज़िंदा रहते हैं इस आशा में कि आगे चलकर उनका जीवन बेहतर होगा। किंतु मेरी माँ के लिए भविष्य में भी अपमानों के अकृत कुछ नहीं था। नताशा, तुम सच कहती हो, माँ ने कुछ सोचते हुए कहा। लोग इस आशा में ज़िंदा रहते हैं कि आगे चलकर उनका जीवन बेहतर होगा। लेकिन अगर भविष्य के लिए कोई उम्मीद ना हो तो फिर किस कार्य की ऐसी ज़िंदगी? और माँ ने लड़की का हाथ थपक कर कहा तो अब तुम अकेली रह गई? बिल्कुल अकेली, नताशा लापरवाही से बोली। अच्छे लोग अधिक रोज अकेले नहीं रहते। कोई ना कोई उनके साथ हो ही जाता है।
नताशा कपड़े बुनने के एक कारखाने के स्कूल में पढ़ाने लगी और माँ ने उससे गैर कानूनी किताबें, पर्चे और अखबार पहुँचाने का कार्य अपने जिम्मे ले लिया। यही उसका काम हो गया। महीने में कई बार वो मठवासिनी अथवा घर की हुई बुनी हुई लेंसें बेचने वाली या शहर की शरीफ स्त्री या साधु बनकर कंधे पर थैला डाले या हाथ में सूटकेस थामे पूरे इलाके का चक्कर लगाती। रेलगाड़ियों में और जहाजों पर, होटलों और सरायों में हर जगह पर वह बड़ी सीधी, गंभीर औरत बनी रहती, जो अजनबियों से खुद बातचीत शुरू करती और निडर होकर अपनी मिलनसारी और बहुत दुनिया देखे हुए आदमी के आत्मविश्वास के कारण सबका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करती। उन लोगों से बात करना उसे अच्छा लगता, उनके किस्से और शिकायतें सुनना और ये पता करना अच्छा लगता था कि उन्हें कौन सी चीज़ें हैरानी में डाल सकती हैं। वो ऐसे आदमी से मिलकर बहुत प्रसन्न होती थी जिसे हर चीज़ से गहरा असंतोष हो और जिसका असंतोष भाग्य के थपेड़े के खिलाफ प्रतिरोध करते हुए भी हमेशा सुस्पष्ट सवालों के उत्तर की खोज में रहे। उसके सामने मनुष्य के जीवन का व्यापक चित्र फैला हुआ था, जिसमें हर आदमी दो समय की रोटी कमाने के लिए जान लड़ाकर संघर्ष करता है। हर ओर वो लोगों को धोखा देने, उनसे कुछ छीन लेने, उनका रक्त पी लेने और उनकी मेहनत से एक एक बूंद मुनाफा निचोड़ लेने की बेशर्म और दिल दहला देने वाली प्रयत्न को देखती थी। वो देखती थी कि पृथ्वी पर हर वस्तु का अपना बाहुल्य था, फिर भी आम लोग कौड़ी कौड़ी को मोहताज रहते थे और इस प्रचुर संपदा के बावजूद उन्हें भरपेट खाना नहीं मिलता था। शहरों के गिरजाघरों में सोने चांदी के अंबार लगे हुए थे, जिसकी ईश्वर को कोई ज़रूरत नहीं थी, और इन्हीं गिरजाघरों के द्वारों पर सर्दी से ठिठुरते हुए भिखारी पैसा धेला पा जाने की आस में हाथ फैलाए खड़े रहते थे। ये सब वो पहले भी देख चुकी थी। धन दौलत वाले गिरजाघर, पादरियों की जरी तथा काम खराब की पोशाकें, निर्धनों की झोपड़ियाँ और उनकी लज्जास्पद चीथड़े। पर उस वक्त वो उन सब बातों को स्वाभाविक समझती थी, लेकिन अब वो उसके लिए असहनीय था और इसे वो गरीबों का अपमान समझती थी, क्योंकि वो जानती थी कि वे गिरजाघर के ज़्यादा निकट थे और अमीरों की अपेक्षा उन्हें गिरजाघर की ज़्यादा ज़रूरत थी।
उसने ईसा मसीह की जो तस्वीरें देखी थी और उनके विषय में जो कहानियाँ सुनी थी, उनसे वो जानती थी कि वो बहुत साधारण वस्त्र पहनते थे और गरीबों के मित्र थे, पर गिरजाघर में उनकी प्रतिमा को चमकदार सोने और रेशम में सजा हुआ देखती थी। और जब निर्धन लोग अपना दुखड़ा लेकर उनके निकट आते थे तो मानो उन्हें देखते ही घृणा से इस रेशम में सरसराहट होने लगती थी। अनायास ही उसे रिबीन के शब्द याद आ जाते थे। उन्होंने हमें ईश्वर के मामले में बेवकूफ़ बना दिया है। उसे ये पता भी ना हुआ कि कैसे धीरे धीरे उनका विनती करना कम होता गया था। पर वो ईसा मसीह और उन लोगों के विषय में दिन प्रतिदिन अधिक सोचने लगी थी, जो कभी ईसा मसीह का नाम भी नहीं लेते थे और जिन्हें शायद उनके विषय में जानकारी भी बहुत कम थी, पर जो उनके बताए हुए तरीकों से और उनके सिद्धांतों के मुताबिक जीवन व्यतीत करते थे। उस पृथ्वी को निर्धनों का राज्य समझते थे और उसकी संपदा को सबके बीच बांटने के लिए प्रयत्नशील रहते थे। वो इसके बारे में बहुत सोचती थी। उसके ये विचार बढ़ते गए और इन विचारों की जड़ें गहराई तक जम गई। वो जो कुछ देखती अथवा सुनती थी, उस सब का समावेश इन ख्यालों में था। इन विचारों ने बढ़कर विनती की ज्योति धारण कर ली थी और सारा अंधकारमय संसार, पूरा जीवन और सारी जनता इस अखंड ज्योति से आलोकित हो उठी थी। माँ को ऐसा लगा कि ईसा मसीह के लिए उसका प्रेम और भी गहरा हो गया था। ईसा मसीह के प्रति प्यार उसके दिल में सदा ही से था। एक अस्पष्ट सी कोमल भावना, एक मिश्रित भाव, जिसमें डर अभिन्न रूप से उम्मीद के साथ और हर्ष वेदना के साथ संबद्ध था। अब ईसा मसीह बदल गए थे। उनका स्वरूप अधिक उत्ताद हो गया था और उन तक सरलता से पहुँचा जा सकता था। उनका रूप अधिक ज्योतिर्मय और उल्लासपूर्ण हो गया था। ऐसा प्रतीत होता था कि उन लोगों ने जो अपनी विनम्रता की वजह से उनका नाम मनुष्य के आर्त मित्र का नाम भी नहीं लेते थे, उनके नाम पर अपने रक्त की नदियाँ बहाकर उन्हें अमर बना दिया था। हर बार दौरा करके जब माँ निकोलाई के पास लौटती तो बहुत खुश होती और रास्ते में जो कुछ दिखता या सुनती उसके प्रति उसके हृदय में बड़ा उत्साह होता और ये इत्मीनान होता कि उसने अपना काम पूरा कर दिया है।
इस तरह घूमने फिरने और इतनी बहुत सी चीज़ें देखने से बहुत लाभ होता है। वो निकोलाई से अक्सर शामों को कहा करती थी। इससे इंसान ज़िंदगी को समझता है। आम लोगों को धकेल कर ज़िंदगी की बाहरी सीमा तक पहुँचा दिया जाता है, जहाँ वे अंधेरे में सड़ते हैं और यही सवाल करते रहते हैं कि आखिर ऐसा क्यों है? उन्हें क्यों इस तरह दुत्कार दिया जाता है? जब खाने को इतना मौजूद है तो वे भूखों क्यों मर रहे हैं? जब इतना ज्ञान मौजूद है तो वे जाहिल क्यों रहते हैं? और और वो दया निधान भगवान क्यों सब देखता रहता है, जिसके लिए अमीर गरीब में कोई फ़र्क नहीं है, जो सब उसी की प्रिय संतान है। लोग जब अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचते हैं, वे उत्तेजित हो उठते हैं। वे इस बात को समझते हैं कि अगर उन्होंने कोई रोकथाम न की तो जुल्म उनका नामो निशान तक मिटा देगा। माँ की ये इच्छा रोज़ाना प्रबल होती जाती थी और वो आम लोगों से उनके जीवन के अन्यायों के विषय में बात करती। कभी कभी तो उसके लिए इस ख्वाहिश को दबाना और भी कठिन हो जाता। निकोलाई जब भी उसे तन्मय होकर चित्र देखता हुआ पाता, वो उसे दुनिया की अनोखी बातों के विषय में बताता। माँ जब सोचती कि मनुष्य ने कितने बड़े बड़े कामों का बीड़ा उठाया है तो वो अचंभे में रह जाती। क्यों? ये मुमकिन है? वो संशय से पूछती। अपनी भविष्यवाणी में अटल आस्था के साथ वो बड़ी स्नेह भरी नज़रों से उसे अपनी ऐनक के पीछे से देखता और माँ को भविष्य के बारे में कहानियाँ सुनाता। मनुष्य की इच्छाओं की कोई सीमा नहीं है और उसकी ताकत अक्षय है, पर दुनिया की आत्मिक समृद्धि बहुत धीरे धीरे होती है। मगर उस आदमी को जो स्वतंत्र रहना चाहता है, ज्ञान के बजाय पैसा बटोरना पड़ता है। मगर जब लोग इस धन के लोभ में और बेगार से स्वतंत्र हो जाएँगे तब? माँ की समझ में उसकी बातें शायद ही कभी आती हों। लेकिन धीरे धीरे वो उस शांत और गंभीर यकीन को समझने लगी, जो इन विचारों को प्रेरित करते थे। असल में परेशानी यह है कि पृथ्वी पर आज़ाद लोग बहुत कम हैं, वो कहता। माँ की समझ में ये बात आ रही थी। वो ऐसे लोगों को जानती थी, यदि ऐसे लोगों की संख्या बढ़ जाए तो जीवन इतना अंधकारमय और भयावह ना रह जाए। वो अधिक सरल, अधिक उज्जवल और अधिक उत्ताद हो जाए। लोगों को ज़बरदस्ती बेरहम बना दिया जाता है, निकोलाई ने निराश भाव से कहा। माँ को उक्रेनी के शब्द याद आ गए और उसने सहमति में सिर हिला दिया।
निकोलाई रोज तो बहुत सही समय पर घर लौट आता था, मगर एक दिन वो बहुत देर से लौटा था। उसने अपने कोट उतारे बगैर उत्तेजना से हाथ मसलते हुए कहा, निलोवना, आज हमारा एक मित्र जेल से भाग निकला। कौन हो सकता है वो? मैं पता नहीं लगा सका। माँ की आँखों के आगे धरती घूमने लगी। क्या पावेल हो सकता है? उसने बैठकर आहिस्ता से पूछा। हाँ हो सकता है, निकोलाई ने अपने कंधे पे कर कहा। मगर हम उसे छुपाएँगे कैसे? हमें उसका पता लगेगा कैसे? मैं इस उम्मीद में बड़ी देर तक सड़कों का चक्कर लगाता रहा कि शायद वो कहीं मिल जाए। खैर, वैसे तो मेरी बेवकूफ़ी थी, किंतु हमें कुछ करना चाहिए। मैं बाहर जा रहा हूँ। मैं भी चलती हूँ, माँ ने ऊँची आवाज़ में कहा। तुम येगोर के यहाँ जाकर पता लगाओ कि उसे तो कुछ मालूम नहीं। अब निकोलाई ने उससे जाते हुए कहा और जल्दी से बाहर निकल गया। माँ ने जल्दी से अपने सिर पर एक रुमाल बांधा और सड़क पर उसके पीछे हो ली। उसके दिल में आशाओं का तूफ़ान उमड़ पड़ा था। उसकी आँखों के आगे लाल लाल धब्बे नाच रहे थे और उसका हृदय इतनी तेज़ी से धड़क रहा था कि वो प्रायः भागने लगी। उसे अपने आसपास की किसी चीज़ का कोई होश नहीं था। वो सिर झुकाए एक अज्ञात संभावना की तलाश में चली जा रही थी। शायद वो वहाँ मिल ही जाए। इसी आशा में वो आगे बढ़ रही थी। उसे बड़ी गर्मी लग रही थी और थकन की वजह से वो हाँफ रही थी। येगोर के मकान की सीढ़ियों के निकट पहुंचकर वो रुक गई। उसकी ताकत ने उत्तर दे दिया। उसने पीछे मुड़कर देखा और सहसा चीख मारकर आँख बंद कर ली। उसे ऐसा प्रतीत हुआ कि उसने घर के द्वार पर निकोलाई वेसवशिकोव को जेबों में हाथ डाले खड़े देखा था, मगर जब उसने दोबारा देखा तो वहाँ कोई भी नहीं था। मैंने कल्पना की होगी। उसने सीढ़ियों के ऊपर चढ़ते हुए सोचा। उसके कान चौकन्ने थे। नीचे आँगन में उसे किसी के धीमे कदमों की आहट सुनाई दी। वो सीढ़ियों पर ठहरकर नीचे देखने लगी। फिर उसने वही चेचक के दागों से भरा हुआ मुँह देखा, जिसे देखकर वो अभी चौंकी थी। अब वो उसे देखकर मुस्कुरा रहा था। निकोलाई निकोलाई, माँ ने चिल्लाकर कहा और उससे मिलने के लिए सीढ़ियों के नीचे भागी। उसके दिल में मायूसी की वेदना थी।
तुम चली जाओ, तुम चली जाओ, उसने अपना हाथ हिलाकर धीरे से कहा। जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ लांग कर वो योगेर के कमरे में पहुँची। येगोर कोच पर लेटा हुआ था। निकोलाई निकोलाई, जेल से जेल से आया है। माँ सांसों पर काबू करते हुए बोली, कौन सा निकोलाई? येगोर ने तकिए में से सिर उठाकर भर्राई आवाज़ में पूछा, ये क्या दो निकोलाई हैं? वेसुवशिकोव वो इस तरफ़ ही आ रहा है। अच्छी बात है। इतने में निकोलाई स्वयं कमरे में आया और दरवाजे का कुंडा लगाकर वहाँ खड़ा अपने केशों पर हाथ फेरता हुआ मुस्कुराता रहा। येगोर कोहनियों के बल उठकर बैठ गया। आओ आओ, उसने सिर हिलाकर कहा। निकोलाई खीसे निकाले, माँ की तरफ़ बढ़ा और उसका हाथ पकड़ लिया। यदि मैं तुमसे न मिला होता तो शायद मैं फिर जेल वापस चला जाता। मैं शहर में तो किसी को नहीं जानता था और अगर बस्ती में जाता तो वे मुझे फ़ौरन गिरफ़्तार कर लेते। इसलिए मैं सड़कों पर भटकता रहा और सोचता रहा कि मैंने भागकर कितनी मूर्खता की। अचानक मैंने पेलागेया नीलोवना को जल्दी जल्दी इधर आते देखा। बस बस, मैं इनके पीछे हो लिया। तुम बाहर किस प्रकार निकले? माँ ने पूछा। वो कुछ झेपता हुआ कोच के सिरे पर बैठ गया और उसने अपने कंधे चटक दिया। बस इत्तेफाक की बात है, वो बोला। मैं बाहर घूम रहा था। इतने में फौजदारी के कैदियों की एक संतरी को पीटना शुरू, एक पैट पीटना शुरू कर दिया। उस संतरी को एक बार चोरी के जुर्म में राजनीतिक पुलिस से निकाला जा चुका था। इसलिए अब वो हर व्यक्ति के खिलाफ जासूसी करता है, जाकर सारी सूचना पहुंचाता है और किसी को सुकून से नहीं बैठने देता। इसलिए लोग उसे पीट रहे थे। मैंने नज़र उठाई तो देखता हूँ कि दरवाज़ा खुला है। बाहर चौक तथा शहर के लोग दिखाई दे रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा, जैसे नींद में चल रहा हूँ। जब मैं बाहर सड़क पर बहुत दूर निकल आया तो मुझे होश आया और मैं सोचने लगा कि मैं जाऊँगा किस तरफ़। पीछे मुड़कर देखा तो जेल का फाटक बंद हो चुका था। हम्म येगोर ने कहा। तो साहब वापस क्यों नहीं लौट गए? जाकर शराफत से दरवाज़ा खटखटाते और उनसे कहते कि तुम्हें अंदर ले ले। तुम उनसे कहते, माफ़ कीजिए जनाब, मुझसे थोड़ी सी गलती हो गई। हाँ <laughs> निकोलाई हंसकर बोला, मूर्खता तो थी मेरी, लेकिन लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मैंने अपने साथियों का साथ सही नहीं किया। इस प्रकार किसी से भी कुछ कहे सुने बिना मैं चला आया, लेकिन मैं आगे बढ़ता रहा। मार्ग में मुझे एक जनाजा मिला। लोग किसी बच्चे की लाश को दफन करने जा रहे थे। मैं भी साथ हो लिया, सिर झुकाकर। किसी की ओर देखे बगैर मैं जनाजे के पीछे पीछे चलने लगा। थोड़ी देर तक कब्रिस्तान के अंदर बैठकर हवा से बातें करता रहा। फिर अचानक मुझे एक बात सूझी। बस एक बात? येगोर ने आह भरकर पूछा। हाँ।
मेरे विचार से इस एक ही बात से तुम्हारा दिमाग कहीं ठसाठस भर तो नहीं गया? वेसोवशिकोव दिल से हंस दिया और सिर हिलाने लगा। अब मेरा मस्तिष्क उतना खाली नहीं है जितना किसी समय हुआ करता था। किंतु देखता हूँ कि येगोर इवानोविच, तुम अभी तक बीमार हो। <coughs> जिसमें जो करने की ताकत होती है वो वही करता है, येगोर ने खांस कर कहा। तुम अपनी कहानी सुनाओ। मैं, मैंने वहाँ के अजायब घर में चला गया। काफ़ी देर तक मैं वहाँ घूम फिर कर वस्तुएँ देखता रहा और सोचता था कि अब मैं कहाँ जाऊँगा। मुझे अपने पर गुस्सा आ रहा था। भूखा तो मैं हो चला था। अगर कोई मिल जाता कि कच्चा खा जाता वहाँ से। मैं बाहर सड़क पर निकलकर आगे चला। मैं हिम्मत हार चुका था। पुलिस वाले सबको बड़े गौर से देख रहे थे। मैंने सोचा कि बस अब पकड़ा जाऊँगा। इतने में अचानक मैंने पेलागिया नीलोविना को जल्दी जल्दी पग बढ़ाकर इधर आते हुए देखा और एक और हट गया और फिर इनके पीछे पीछे चला आया। बस यही हुआ। मैंने तुम्हें नहीं देखा, माँ ने मुजरिमों की भांति कहा। ध्यान से देखने पर उसे मालूम हुआ कि वेसोवश्चिकोव दुर्बल हो गया है। शायद साथी परेशान हो रहे होंगे। तुम्हें उन पर तरस नहीं आता? वे तो काफ़ी परेशान होंगे, येगोर ने कहा। वो अपना मुँह खोलकर इस तरह होंठ चलाने लगा, मानो हवा चबा रहा हो। अच्छा मज़ाक बहुत हो लिया। अब हम तुमको कहीं छुपाना चाहेंगे। मुझे इस बात की प्रसन्नता तो बहुत है कि ये काम आसान नहीं है। कम वक्त मैं उठ भी तो नहीं सकता। उसने सांस लेने की चेष्टा करते हुए कहा और दोनों हाथ सीने पर रखकर सीना मलने लगा। येगोर इवानोविच, तुम तो बीमार मालूम पड़ते हो, निकोलाई ने अपना सिर झुकाते हुए कहा। माँ ने एक आह भरी और उस छोटे से कमरे में बड़ी फ़िक्र से चारों तरफ़ नज़र दौड़ा कर देखा। तुम उसकी फ़िक्र ना करो, येगोर ने उत्तर दिया। माँ, अब ज़्यादा शर्माओ नहीं। उससे पावेल के विषय में पूछ लेना। वेसोवश्चिकोव ने खींचे निकाल दी। पावेल मज़े में है, बिल्कुल सही है। वहाँ वही हमारा सरदार है, वही अफसरों से बात करता है और हर बात में सबसे आगे रहता है। सब लोग उसको काफ़ी मानते हैं। वेसोवश्चिकोव की बातों पर पेलागिया अपने आप ही सिर हिलाती रही और कनखियों से येगोर के फूले फूले नील वर्ण मुँह को देखती रही। उसका चेहरा उसे अजीब, सपाट, निश्चेष्ट और भावहीन प्रतीत हो रहा था, पर उसकी आँखों में स्फूर्ति और हर्ष की चमक थी।
अब कुछ खाने को है? मुझे बहुत भूख लगी है। अचानक निकोलाई ने कहा, माँ, वहाँ अलमारी पर थोड़ी सी रोटी रखी है, येगोर बोला। फिर तुम जरा गलियारे में चली जाओ और वहाँ बाईं तरफ़ दूसरा द्वार खटखटाओ। एक औरत दरवाज़ा खोलेगी। तुम मुझसे कहना कि जो भी खाने को हो ले आए। इतने खाने की आवश्यकता नहीं है, निकोलाई ने प्रतिरोध किया। तुम किंतु न करो, बहुत नहीं होगा। माँ ने बाहर जाकर दरवाज़ा खटखटाया। उत्तर की प्रतीक्षा करते हुए वो येगोर्स के बारे में सोचने लगी। हम्म, वो मर रहा है। कौन है? किसी ने कक्ष में से ही पूछा। अ, मुझे येगोर इवानोविच ने भेजा है, माँ ने उत्तर दिया। उसने आपको बुलाया है। अभी? औरत ने द्वार खोले बिना जवाब दिया। माँ ने एक क्षण प्रतीक्षा करने के बाद फिर द्वार जल्दी से खुला और एक लंबे कद की औरत ऐनक लगाए बाहर गैलरी में आई और वहाँ खड़ी खड़ी जल्दी जल्दी अपनी आस्तीनों की सिलवटें सही करने लगी। क्या चाहिए? उसने रुखाई से पूछा। येगोर इवानोविच ने मुझे यहाँ भेजा है। चलो चलें, किंतु मेरा ख्याल है कि मैं अब से पहले भी मिल चुकी हूँ। क्यों, है ना? उस औरत ने कहा। आप कैसी हैं? यहाँ कुछ अंधेरा है। माँ ने उसे एक नज़र देखा तो उसे याद आया कि उसने उस औरत को कई बार निकोलाई के यहाँ देखा था। सब अपने ही आदमी हैं, उसने सोचा। वो औरत पेलागिया के पीछे पीछे हो ली। क्या उसकी तबीयत काफ़ी खराब है? उसने पूछा। हाँ, लेटा हुआ है। उसने मुझसे कहा था कि मुझे खाना लेकर आने को कह दूँ। हम्म, उसकी कोई ज़रूरत नहीं। जब वे येगोर के कमरे में घुसे तो उन्हें उसकी सांस की खरखराहट स्पष्ट सुनाई दी। दोस्तों, मैं तो अपने पुरखों के पास जाता हूँ। लुदमीला बासिएलवना, ये नौजवान इतना गुस्ताख है कि हाकिमों की आज्ञा लिए बिना जेल से बाहर चला आया है। पहले तो इसे कुछ खाने को दे दो, फिर कहीं इसे ठहरने का प्रबंध कर दो। उस औरत ने सिर हिलाकर हामी भरी और जल्दी से एक नज़र रोगी पटा ली। येगोर, जब ये व्यक्ति आए थे तो मुझे बुला लिया होता, उसने कहा। और तुमने फिर दो बार दवा नहीं पी ना? बड़े शर्म की बात है। कामरेड, मेरे साथ आइए। वे लोग येगोर को अस्पताल ले जाने के लिए आते ही होंगे।
तो तुम मुझे अस्पताल भेजे बिना मानोगी नहीं? हाँ, मैं भी वहाँ तुम्हारे साथ रहूँगी। वहाँ भी? हे भगवान! बस, अब तुम्हारी एक नहीं सुनूँगी मैं। बातें करते करते उस औरत ने कंबल खींचकर येगोर को सीने तक उड़ा दिया। फिर निकोलाई को बड़े गौर से देखा और शीशियाँ हिलाकर देखा कि दवा कितनी बची हुई है। वो बहुत सपाट, सुरीली आवाज़ में बोलती थी और उसकी चाल काफ़ी नाजुक थी। उसके चेहरे का रंग पीला था और उसकी भवें नाक के पास आकर मिलती थी। माँ को उसकी सूरत बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। उसे उसमें काफ़ी दम्भ दिखाई दे रहा था। उस स्त्री की आँखें भी कभी कभी मुस्कुराहट और चमक से चमक उठती थी। वो बड़े आदेशपूर्ण तरीके से बोलती थी। अच्छा, अभी तो हम लोग जाते हैं, वो कहती रही, लेकिन मैं अभी लौट कर आती हूँ। येगोर को एक चम्मच औषधि पिला देना और बोलने नहीं देना। इतना कहकर वो निकोलाई के साथ बाहर की ओर चली गई। काफ़ी अच्छी स्त्री है, येगोर ने आह भरकर कहा। बहुत ही शानदार औरत है। माँ, मैं तुम्हारा उसके साथ रहने का प्रबंध कर दूँगा। वो बहुत थक जाती है। बोलो नहीं, आ, लो दवा पी लो। माँ ने बड़ी नम्रता से कहा। उसने औषधि पी और कड़वाहट के मारे अपनी एक आँख बंद कर ली। यदि मैं अपनी जबान पर ताला भी लगा लूँ तब भी मैं मर जाऊँगा, उसने कहा। वो अपनी खुली हुई नज़र से माँ को देखता रहा और मुस्कुराहट से उसके होंठ खुल गए। माँ ने अपना सिर झुका लिया और परेशानी से उसकी आँखों से आँसू निकल आए। सही यही है, ये तो होता ही है, रोगी ने कहा। जो जीवन का सुख भोगता है उसे एक ना दिन मरना भी पड़ता है। माँ ने अपना हाथ उसके माथे पर रख दिया और बड़े आहिस्ता से बोली, तुम कुछ देर शांत क्यों नहीं रहते? उसने अपनी आँखें बंद कर ली, मानो अपने सीने की खरखराहट सुन रहा हो। माँ, शांत रहने से क्या फ़ायदा? वो कुड़कर बोलता रहा। मुझे इससे क्या मिल जाएगा? यही ना मैं कि मेरी मृत्यु कुछ देर के लिए टल जाएगी, लेकिन तुम्हारे जैसी नेक औरत से दो चार बातें कर लेने का सुख मुझसे छिन जाएगा। मुझे यकीन है कि दूसरी दुनिया के इंसान इतने अच्छे नहीं हो सकते जितने कि यहाँ के हैं। वो अमीर ज़ादी नहीं है कामरेड, वो क्रांतिकारी है और काफ़ी अच्छी स्त्री है। हाँ, डांटेगी तो ज़रूर, डांटती तो वो सभी को है। येगोर माँ को अपनी पड़ोसन की ज़िंदगी के विषय में बताने लगा। स्पष्ट था, उसे बोलने में बड़ी मुश्किल हो रही थी। उसकी आँखों में चमक थी और माँ समझ गई थी कि वो उसे छेड़ रहा था।
हम्म, वो बचेगा नहीं। उसके आर्द्र तथा विवर्ण चेहरे को ध्यान से देखते हुए माँ सोचने लगी। लूदमिला लौट आई और बड़ी सावधानी से द्वार बंद करके उसने माँ की तरफ़ देखा। हम्म, तुम्हारे मित्र को कपड़े बदलकर तुरंत मेरे कमरे में कहीं चले जाना चाहिए। इसलिए तुम जाकर उसके पहनने के लिए कुछ वस्त्र ले आओ। यहीं लेटी रहना। ये बड़ा बुरा हुआ कि सोफिया यहाँ नहीं है। लोगों को छुपाने में वो बड़ी होशियार है। वो कल लौट कर आ रही है? माँ अपने कंधे पर शॉल डालते हुए बोली। जब भी उसे कोई काम सौंपा जाता था तो वो कर देती थी। उसने कैसे वस्त्र पहनाने होंगे उसे? माँ ने अपनी भवें सिकोड़कर बड़े कामकाजी तरीके से पूछा। कैसे भी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो रात को जाएगा। रात को जाना तो और भी बुरा है। सड़क पर बहुत कम लोग होते हैं और पुलिस वाले भी ज़्यादा चौकस रहते हैं और वो बहुत चालाक भी नहीं है। येगोर अपनी भर्राई आवाज़ में हंस दिया। क्या मैं अस्पताल में तुमसे मिलने आ जाऊँ? माँ ने कहा। उसने स्वीकृति में अपना सिर हिलाया और खांसने लगा। क्या तुम ये कह सकती हो कि मैं और तुम बारी बारी से थोड़ी देर अस्पताल में इसके निकट बैठे? लूदमिला ने अपनी काली आँखों से माँ की तरफ़ देखते हुए पूछा। कर सकती हो। बहुत अच्छी बात है। किंतु अब जल्दी से जाकर ये काम कर डालो। उसने बड़े प्यार से और साथ ही बड़े आदेशपूर्ण तरीके से माँ का हाथ पकड़ा और उसे परवाजे तक पहुँचा आई। बुरा ना मानना, मैं तुम्हें इस प्रकार भेजे दे रही हूँ। बाहर पहुंचकर उसने कहा, बात यह है कि उसे बोलना नहीं चाहिए। मुझे अब भी उसके बेचैन रहने की आदत से बुरा लगता है और अब उसके बचने की भी कोई उम्मीद मुझे लगती है कि शायद वो बच जाए। उसने अपने हाथ इतने कसकर दबाए कि उसकी हड्डियाँ चरमरा गईं तथा उसने शिथिल भाव से अपनी आँखें बंद कर ली। उसकी इस स्पष्टवादिता से माँ कुछ चिढ़ गई। किस तरह की बात करती हो? माँ ने बुदबुदा कर कहा। इस बात का ध्यान रखना कि कोई तुम्हारा पीछा तो नहीं कर रहा है। लूदमिला ने हाथ उठाकर अपनी कनपट्टियों पर मलते हुए धीमे स्वर में कहा। उसके अधर कांपने लगे और उसके मुख पर कोमलता का भाव छा गया।
ये मैं जानती हूँ, माँ ने थोड़े घमंड के साथ कहा। फाटक से निकलकर वो अपनी शॉल सही करने के बहाने एक क्षण के लिए रुकी और चारों ओर फुर्ती से नज़र डाली। खुफिया पुलिस वालों को बड़ी से बड़ी भीड़ में भी पहचान लेती थी। वे जिस तरह ज़रूरत से ज़्यादा लापरवाही से चलते थे, उनके हाव भाव में एक अस्वाभाविक निश्चिंतता होती थी। उनके नेत्रों में अपराधियों जैसा चौकन्नापन होता था, जो उकताहट और बेदिली की बनावटी स्थिति में भी छिपाए था। इन सब बातों से माँ अच्छी तरह परिचित थी। जब उसे इस प्रकार का कोई आदमी न दिखाई दिया तो माँ इत्मीनान से सड़क पर आगे बढ़ी और एक किराए की गाड़ी करके उसने गाड़ी वाले से बाज़ार की ओर चलने को कहा। उसने निकोलाई के लिए एक कोट पसंद किया और काफ़ी देर तक उसकी कीमत के लिए मोल तोल करती रही और अपने एक कल्पित पति को गालियाँ देती रही कि वो इतना शराबी था कि उसे हमेशा उसके लिए नए कपड़े खरीदने पड़ते थे। उसकी उन मनगढ़ंत बातों का दुकानदारों पर कोई असर नहीं पड़ा, पर वह स्वयं इससे बहुत खुश थी, क्योंकि गाड़ी में बैठे बैठे उसने सोचा था कि पुलिस वाले बाज़ार में अपने जासूस अवश्य भेजेंगे, क्योंकि उन्हें मालूम था कि निकोलाई के लिए कपड़े ज़रूर खरीदे जाएँगे। वापसी में भी पहले ही की तरह भोलेपन से सावधान रहकर माँ येगोर के घर की तरफ़ लौटी। फिर उसे निकोलाई को शहर की सीमा तक पहुँचाने पड़ा। वे सड़क की दोनों पटरियों पर अलग अलग चल रहे थे। निकोलाई सिर झुकाए चलती देखकर माँ को बड़ी खुशी हो रही थी तथा कुछ हँसी भी आ रही थी और उसकी टोपी बार बार सरक कर उसकी नाक पर आ जाती थी। एक वीरान गली में साशा से उनकी भेंट हुई। माँ ने सिर हिलाकर वेसोवशिकोव को इशारा किया और अपने घर की तरफ़ वापस लौट पड़ी। लेकिन पावेल अभी तक जेल में है और अंद्रेई? उसने सोचा और उदास हो गई। निकोलाई इवानोविच जब उससे मिला तो बड़ा परेशान था। येगोर की तबीयत काफ़ी खराब है, उसने कहा। बहुत अधिक खराब है। वे उसे अस्पताल ले गए हैं। लुदमिला यहाँ आई थी और वो तुम्हें अस्पताल बुला कर गई है। अस्पताल? निकोलाई इवानोविच ने अपना चश्मा ऊपर की ओर सरकाया और माँ को अपना शलूका पहना दिया।
अब लो, ये बंडल लेती जाओ, उसने कांपती हुई आवाज़ में कहा और फिर अपने गर्म सूखे हाथ में उसकी उंगलियाँ दबा ली। विसवशिकोव सही है? हाँ, मैं भी येगोर को देखने के लिए जाऊँगा। थकान के कारण माँ का सिर घूमने लगा। निकोलाई की परेशानी से उसे किसी भयानक घटना का आभास पहले से होने लगा। बचेगा नहीं। उसके मस्तिष्क में यह विचार बार बार हथौड़े की तरह चोटें मारता रहा। मगर जब उसने उस साफ़ सुथरे छोटे से प्रकाशमय कमरे में प्रवेश किया, जहाँ येगोर सफ़ेद तकियों के ढेर का सहारा लगाए लेटा, भर्राई हुई आवाज़ में हंस रहा था तो उसके हृदय को शांति मिली। वो मुस्कुराते हुए द्वार के पास खड़ी सुनती रही कि वो डॉक्टर से क्या कह रहा था। तकलीफ़ का इलाज करना वैसे ही है जैसे छोटे छोटे सुधार करना। येगोर कभी तो समझदारी की बात किया करो, डॉक्टर ने फिक्रमंद स्वर में कहा। लेकिन मैं क्रांतिकारी हूँ, इसलिए मुझे सुधार से नफरत है। डॉक्टर ने बड़ी सतर्कता से येगोर का हाथ उसके घुटने पर रख दिया और उठ खड़ा हुआ। वो विचार में डूबा हुआ अपनी दाढ़ी पर हाथ फेर कर रोगी के चेहरे की सूजन को अपनी उंगलियों से छूने लगा। माँ डॉक्टर को जानती थी। वो निकोलाई का बहुत गहरा दोस्त था। उसका नाम था इवान दानिलोविच। वो येगोर के पास गई और उसने जीभ निकालकर माँ का स्वागत किया। डॉक्टर ने पीछे मुड़कर देखा। अरे नीलोवना तुम बताओ तुम्हारे हाथ में क्या है? किताबें होंगी, वो बोल उठी। इन्हें पढ़ने की मनाही है, उस नाटक के डॉक्टर ने बताया। वो जल्दी जल्दी साँसें ले रहा था और उसके सीने में से गड़गड़ाहट और खरखराहट की आवाज़ सुनाई दे रही थी। उसके मुख पर पसीने की छोटी छोटी बूंदें थी और हाथ उठाकर माथे पर पसीना पोंछने में भी उसे बड़ी परेशानी हो रही थी। उसके फूले फूले गालों पर जो एक अनोखी निश्चिलता थी, उसके कारण उसका चौड़ा चकला निराश चेहरा एक बेजबान नकाब मालूम हो रहा था। सिर्फ़ उसकी आँखों में जो चारों तरफ़ की सूजन की वजह से भीतर धंसी हुई प्रतीत होती थी, एक निर्मल चमक और एक तिरस्कारपूर्ण मुस्कुराहट थी।
अरे धनवंतरी महाराज, मैं बहुत थक गया हूँ, जरा लेट जाऊँ। नहीं, बिल्कुल नहीं, डॉक्टर ने सख्ती से जवाब दिया। खैर, आप चले जाएँगे तब लौट जाऊँगा। नीलोवना, इन्हें लेटने नहीं देना, इनके तकिए सही कर देना और देखिए बोलने बिल्कुल मत देना। बोलना इनके लिए बहुत बुरा है। नीलोवना ने सिर हिलाया, स्वीकृति प्रकट की और डॉक्टर तेजी से छोटे छोटे कदम रखता हुआ बाहर चला गया। येगोर ने अपना सिर एक झटके के साथ पीछे की तरफ कर लिया और आंखें भींच ली और बिल्कुल निश्चल होकर लेट गया। सिर्फ उसकी उंगलियां रह रह कर फड़क उठती थी। उस छोटे से कमरे की दीवारें अधिक नीरस और निराशाजनक थी। बड़ी सी खिड़की में से लाइम के पेड़ों की झुकी हुई फुनगियां दिखाई देती थी। फूल से अटी हुई उनके गहरे रंग की पत्तियों के बीच बीच में पीले पीले धब्बे दिखाई देते थे। ये सर्दी का क्रूर स्पर्श था। मौत धीरे धीरे कुछ संकोच करते हुए मुझे अपने शिकंजे में जकड़ दी जा रही है। येगोर ने अपनी आंखें मूंदे मूंदे ही कहा, ऐसा प्रतीत होता है कि उसने मुझ पर थोड़ा सा रहम कर दिया है। मेरी तो सबों के साथ सदा ही बड़ी अच्छी तरह निभी है। येगोर इवानोविच, खामोश हो जाओ, मां ने बड़े प्यार से उसका हाथ सहलाते हुए विनयपूर्ण स्वर में कहा। अभी थोड़ी देर में बिल्कुल चुप हो जाऊंगा। बड़ी मुश्किल से वो बोलता रहा। उसका दम फूल रहा था और बीच बीच में वो बहुत देर के लिए रुक जाता था। ये ये बड़ा अच्छा है कि तुम्हारा साथ हो। तुम्हें देखकर कितनी खुशी होती है। कभी कभी मैं सोचता हूं तुम्हारा क्या होगा। यह सोचकर बड़ा कष्ट होता है कि औरों की तरह तुम्हें भी जेल जाना पड़ेगा और और सारी कठिनाइयां उठानी पड़ेंगी। तुम्हें जेल जाने से भय लगता है? नहीं, मां ने स्पष्ट उत्तर दिया। भय तो नहीं लगता होगा, फिर भी जेल बड़ी भयानक जगह है। जेल ने ही मेरी स्थिति कर दी। सच पूछो तो तो मैं मरना नहीं चाहता।
मैं अब भी काम कर सकता हूँ। अगर अगर मैं काम करने लायक न रह जाऊँ, फिर जीने से लाभ ही क्या? कोई दुख नहीं है। माँ को अंद्रेई का यह वाक्य अचानक याद आ गया, जो सदैव कहा करता था। सच तो है, पर उससे कोई शांति नहीं मिलती। और उसने एक आह भरी। वो दिन भर काफ़ी थक गई थी और उसे काफ़ी भूख लगी थी। रोगी का लगातार अस्फुट स्वर कमरे में गूंज रहा था और ऐसा महसूस होता था कि उसकी आवाज़ हौले हौले दीवारों पर रेंग रही है। खिड़की के बाहर लाइम के वृक्षों की फुनगियाँ नीचे नीचे मंडलाते हुए बादलों जैसी लग रही थी। अधिक निराश और नैराश्यपूर्ण। गोधुली बेला की निश्चलता में, यात्री के आगमन की अभिसूचक आशंका में हर चीज़ पर एक विचित्र निस्तब्धता छाई हुई थी। मेरा मन बहुत बुरा हो रहा है। येगोर ने कहा और अपनी आँखें मूंद कर चुपचाप लेट गया। सो जाओ, माँ ने कहा, तुम्हारा चित्त अच्छा हो जाएगा। वो उसके सांस लेने की आवाज़ सुनती रही और चारों तरफ़ देखती रही। कुछ देर तक वो परेशानी में डूबी हुई निश्चल बैठी रही। फिर उसे नींद आने लगी। दरवाजे पर दबी हुई आवाज़ सुनकर उसकी आँखें खुल गई। वो चौंक कर उठ बैठी और उसने देखा कि येगोर नेत्र खोले हुए लेटा है। क्षमा करना जरा मेरी आँख लग गई थी, माँ ने कोमल स्वर में कहा। क्षमा तो मुझे मांगनी चाहिए, येगोर ने उतनी ही नरमी से बताया। शाम का झुटपुटा खिड़की के भीतर झाँक रहा था। कमरे में ठंडक थी और हर चीज़ पर एक अनोखा सा धुंधलापन छा गया था। रोगी के चेहरे पर भी एक कालीमा छा गई थी। माँ को किसी चीज़ की सरसराहट और लुदमिला की आवाज़ सुनाई दी। यहाँ अंधेरे में बैठे क्या क्या खुसर फुसर कर रहे हो तुम लोग? बिजली का स्विच कहाँ पर है? अचानक कमरे में आँखों की चकाचौंध कर देने वाली रोशनी हो गई और कमरों के बीचों बीच काली पोशाक में लुदमिला की लंबी तनी हुई आकृति दिखाई पड़ी। येगोर के जिस्म में एक सिहरन सी दौड़ गई। उसने अपना हाथ उठाकर सीने पर रख लिया। क्या बात है? लुदमिला ने भागकर उसके पास जाकर पूछा। वो आँखें गड़ाए माँ को देख रहा था। उसकी आँखें इस समय बहुत बड़ी बड़ी लग रही थी और उनमें एक अनोखी सी ज्योति थी। मुख फाड़कर उसने अपना सिर ऊपर उठाया और हाथ फैला दिए। माँ ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसके मुख को घूर कर देखने लगी। वो सांस भी नहीं ले पा रही थी। तभी अपने शरीर को झंझोड़कर रोगी ने अपने सिर को झटका दिया और ऊँची आवाज़ में बोला, नहीं नहीं, बस सब समाप्त हो गया।
उसके जिस्म में एक झुरझुरी सी हुई। उसका सिर निढाल होकर उसके कंधे पर लुढ़क गया और पलंग पर लटकते हुए लैंप की क्रूर रोशनी का निर्जीव प्रतिबिंब उसके खुले नेत्रों में दिखाई पड़ रहा था। हाय बेचारा, माँ अस्फुट स्वर में बोली। लुदमीला धीरे धीरे चलती हुई खिड़की के पास तक गई और वहाँ खड़ी होकर बाहर देखने लगी। वो मर गया! उसने अचानक इतने ज़ोर से चिल्लाकर कहा कि माँ चौंक पड़ी। लुदमीला खिड़की की चौखट पर कोहनियाँ टिकाकर खड़ी हो गई और फिर तभी मानो किसी ने सहसा उसके सिर पर ज़ोर का वार किया हो। वो घुटनों के बल बैठकर दोनों हाथों से मुख ढककर रो पड़ी। येगोर के दोनों हाथ उसके सीने पर रखकर तथा तकिए पर उसका सिर सीधा करके माँ ने अपने आँसू पोंछ डाले और लुदमीला के पास चली गई। वह झुककर बड़ी नरमी से उसके घने बालों पर हाथ फेरने लगी। लुदमीला ने धीरे धीरे अपना सिर उठाकर फटी हुई ज्योतिहीन आँखों से माँ की तरफ़ देखा और उठकर खड़ी हो गई। निर्वासन में हम दोनों साथ साथ रहे थे। उसने कांपते हुए अस्फुट स्वर में बताया, दोनों एक साथ सजा काटने के लिए भेजे गए थे। दोनों जेल में रह रहे थे। कभी कभी तो वहाँ वहाँ बड़ा भयानक मालूम होता था। बिल्कुल असहनीय हो जाता था। कई लोगों की हिम्मतें टूट गई। वो अचानक बड़े ज़ोर ज़ोर से रोने लगी, मगर बहुत कोशिश करने के बाद उसने अपने आप को संभाल लिया। वो माँ के और पास आ गई। प्रेम और दुख की भावनाओं से चेहरे पर जो कोमलता आ गई थी, उसकी वजह से वो और नौजवान मालूम होने लगी थी। किंतु वो सदा ही हंसमुख रहता था। वो मज़ाक करता था। जो कमज़ोर थे, उनकी हिम्मत बनाए रखने के लिए अपनी तकलीफ़ को कभी प्रकट नहीं होने देता था। सदा दूसरों के साथ भलाई करता था। बहुत उदार था और दूसरों का सदा ध्यान रखता था।
वह साइबेरिया में खाली बैठे बैठे अक्सर लोगों का व्यवहार बिगड़ जाता है और वे अपनी कुत्सित भावनाओं का शिकार हो जाते हैं। वो इसके खिलाफ लड़ना बहुत अच्छी तरह जानता था। तुम नहीं जानती हो कितना अच्छा साथी था मेरा। उसकी अपनी ज़िंदगी में कष्ट के अलावा और कुछ था ही नहीं। लेकिन कभी किसी ने उससे शिकायत करते नहीं सुना। कभी नहीं। मेरी तो बड़ी दोस्ती थी उसके साथ। मैं मैं बहुत एहसानमंद हूँ उसकी। अपने अपार ज्ञान में से जो कुछ मुझे दे सकता था उसने दिया। हालाँकि वो ज़िंदगी में काफ़ी उगता गया था। अकेला था। उसने कहीं पतले में कुछ नहीं चाहा। उसने ये नहीं चाहा कि मैं उससे प्यार करूँ अथवा उसके आराम का ख्याल रखूँ। येगोर के पास जाकर लूदमीला ने झुककर उसका हाथ चूम लिया। साथी, मेरे प्यारे साथी, अच्छे साथी, शुक्रिया। मैं तुम्हें दिल से धन्यवाद देती हूँ। उसने शांत, व्यथित स्वर में कहा, विदा, मैं तुम्हारे ही तरह काम करती रहूँगी। अपनी ज़िंदगी भर पक्के विश्वास के साथ अनथक काम करती रहूँगी। विदा। सिसकियों से उसका जिस्म काँप रहा था। उसने येगोर के पायती पलंग पर अपना सिर रख दिया। माँ चुपचाप बैठी आँसू बहाती रही। न जाने क्यों, वो रोना नहीं चाहती थी। वो तसल्ली भरे शब्दों से लूदमीला को धीरज बंधाना चाहती थी। विशेष और अत्यधिक तीव्र प्यार की भावना से पुचकारना चाहती थी। येगोर के बारे में प्यार और दुख के शब्द कहना चाहती थी। डबडबाई हुई आँखों से उसने येगोर के पिचके हुए चेहरे और उसकी आधी खुली हुई आँखों को देखा, जैसे वो अभी ऊँग रहा हो। उसने उसके नीले अधरों को देखा, जिन पर अभी तक मुस्कुराहट खेल रही थी। हर वस्तु पर एक निस्तब्धता और विषाद छाया हुआ था। इवान दनीलोविच जल्दी जल्दी से छोटे छोटे कदम रखता हुआ वहाँ आया। अचानक वो कमरे के मध्य में रुका और फिर दोनों हाथ जेब में डालकर खड़ा हो गया। कितनी देर हुई? उसने घबराई हुई आवाज़ में ज़ोर से पूछा। किसी ने उत्तर नहीं दिया। डॉक्टर ने अपने माथे का पसीना पूछा और लड़खड़ाते दबे कदमों से येगोर के पास जाकर उसका हाथ दबाया और अलग हटकर खड़ा हो गया।
ये तो होना ही था। इतना दुर्बल हृदय था कि कम से कम छह महीने पहले ही ये हो जाना चाहिए था। सहसा उसका ऊँचा स्वर, जो ज़रूरत से ज़्यादा ऊँचा था, जिसे वह बड़ी चेष्टा करके शांत बनाए हुए था, रुंध गया। वह दीवार की टेक लगाकर खड़ा हो गया और घबराहट में ज़ोर से अपनी दाढ़ी मरोड़ता हुआ पलंग के पास बैठी उन औरतों को देख रहा था। एक और चल बसा। उसने धीरे से कहा, लुदमिला उठकर खिड़की खोलने चली गई। थोड़ी देर पश्चात ये तीनों एक दूसरे से सटकर वहाँ खड़े सर्दियों की रात का अंधकारमय चेहरा देख रहे थे। पेड़ों की काली फुनगियों के ऊपर सितारे जगमगा रहे थे और आसमान के अनंत विस्तार को और भी अंधकार में बना रहे थे। लूदमिला माँ की बाह पकड़कर चुपके से उसके कंधे का सहारा लेकर खड़ी हो गई। डॉक्टर सिर झुकाए खड़ा अपना चश्मा साफ़ कर रहा था। निस्तब्धता को फाड़ती हुई शहर की रात्रिकालीन शिथिल आवाज़ें आ रही थी। हवा का एक ठंडा झोंका आया और उसके केशों से अटखेलियाँ करने लगा। लूदमिला काँप उठी और एक आँसू धीरे से उसके काल पर ढलक गया। बाहर बरामदे में उन लोगों को दबी हुई भयभीत आवाज़ें सुनाई दे रही थी। कराहने की आवाज़। पर वे तीनों खिड़की के निकट चुपचाप निश्चल खड़े रात के अंधकार को घूरते रहे। ये सोचकर कि शायद उसकी वजह से कोई बाधा पड़ रही हो। माँ ने धीरे से अपना हाथ खींच लिया, झुककर येगोर का सिर झुकाया और द्वार की तरफ़ चल दी। आप जा रही हैं? डॉक्टर ने बिना मोड़े धीरे से पूछा। हाँ। बाहर पहुंचकर माँ लूदमिला के विषय में सोचने लगी कि किस तरह उसने अपनी सिसकियों को दबाया था। उसे सही से रोना भी नहीं आता। उसे ख्याल आया कि येगोर ने मरने से पहले क्या कहा था और उसके सीने से एक आह निकल आई। सड़क पर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए उसे उसकी चमकदार आँखें, उसका हंसमुख व्यवहार और उसकी सुनाई हुई रोचक कहानियाँ याद आती रहीं। आम आदमी के लिए जीना कठिन होता है, पर मरना आसान होता है। मालूम नहीं कि मैं किस तरह मरूँगी, उसने सोचा। अपनी कल्पना दृष्टि से वो लूदमिला और डॉक्टर को उस श्वेत चमकदार कमरे की खिड़की के पास खड़ा देख रही थी और येगोर की मृत आँखें पीछे से घूर रही थी। सहसा उसके दिल में सारी मानवता के प्रति गहरी वेदना का तूफ़ान उमड़ पड़ा। लंबी आह भरकर उसने अपने कदम तेज कर दिए।
मुझे शीघ्र चलना चाहिए, उसने सोचा, जो उदास पर साहसमय शक्ति उसे भीतर से प्रेरित कर रही थी, उसके आगे उसने आत्मसमर्पण कर दिया। दूसरे रोज माँ कफन दफन का प्रबंध करती रही। शाम को जब वो सोफिया और निकोलाई के साथ बैठी चाय पी रही थी, उसी वक्त साशा आई। उस वक्त उसमें एक अनोखी चंचलता थी और वो बहुत बातें कर रही थी। उसके गालों पर खुशी की लाली थी। उसकी आँखें उल्लास से चमक रही थीं और ऐसा आभास होता था कि उसके दिन में कोई उल्लसित आशा हिलोरे ले रही है। शोक के जिस शांत वातावरण में वे येगोर के बारे में बातें कर रही थी, उसे साशा की उच्छृंखलता ने भंग कर दिया। उसका बर्ताव बिल्कुल असंगत था। उसका इस तरह का व्यवहार उसे बुरा मालूम हुआ, ऐसा महसूस हुआ जैसे अंधेरे में अचानक आग भड़क उठी हो। निकोलाई विचार मग्न होकर मेज पर तबला बजा रहा था। साशा, क्या बात है? आज तुम कुछ पतली हुई दिखाई दे रही हो। उसने कहा, हूँ ना, मुमकिन है। उसने काफ़ी प्रसन्न होकर धीरे से कहा, हम लोग येगोर इवानोविच की बातें कर रहे थे। सोफिया ने बात का क्रम फिर पकड़ते हुए कहा, साशा, तुम बताओ, कितना अच्छा आदमी था, साशा ने कहा। मैंने उसे हमेशा मुस्कुराता हुआ और हँसी मज़ाक करता हुआ ही पाया और कितना कार्य करता था। वो क्रांति का कलाकार था और क्रांतिकारी ढंग से सोचने में निपुण था। हिंसा, झूठ और अन्याय का चित्रण वो हमेशा कितने सीधे साधे और जोरदार अल्फाजों में करता था। वो बड़े शांत स्वर में बोल रही थी और कुछ सोचकर मुस्कुराती जा रही थी। पर इस मुस्कुराहट की आड़ में भी हर्ष तिरेक की वो अग्नि छुप न सकी, जिसे देख तो सभी रहे थे, पर जिसके कारण वो किसी की समझ में नहीं आ रही थी। वे नहीं चाहते थे कि साशा की प्रसन्नता उनकी उदासी की जगह ले ले और उसे भी अपनी ही तरह उदास बनाने की कोशिश करके वे बिना जानते हुए ही अपने व्यथित होने के हक की हिफाजत कर रहे थे। और वो मर गया। सोफिया ने अर्थपूर्ण नज़र से साशा की तरफ़ देखकर कहा। साशा ने जल्दी से उन सब पर एक प्रश्न सूचक दृष्टि डाली और उनकी त्योरियों पर बल पड़ गए। वो सिर झुकाकर खामोश हो गई और धीरे धीरे अपने बालों की चिमटियाँ ठीक करने लगी। थोड़ी देर तक खामोश रहने के पश्चात उसने सहसा नज़रें ऊपर उठाकर देखा।
वो मर गया। इसका मतलब मर गया। मरना क्या होता है? येगोर के लिए मेरी आबरू या एक साथी की हैसियत से उसके लिए मेरा प्यार या उसके विचारों के विषय में मेरी सूझबूझ मर गई। उसने मेरे हृदय में जो भावनाएँ जागृत की थी, क्या वो मर गई? अथवा मैंने ये समझना छोड़ दिया कि वो वो एक ईमानदार और बहादुर आदमी था। क्या ये सब कुछ मर गया? मेरे लिए ये सब कुछ कभी नहीं मर सकता। और मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग ये कहने में बड़ी उतावली से कार्य लेते हैं कि फला व्यक्ति मर गया। उसके होंठ बेजान हो गए, मगर उसके शब्द ज़िंदा लोगों के हृदय में हमेशा ज़िंदा रहेंगे। अपने भावावेश में वो मेज के निकट आकर बैठ गई और मेज पर कोहनियाँ टिकाकर डबडबाई हुई आँखों से अपने साथियों की ओर देखकर मुस्कुराई और विचार मग्न होकर अधिक शांत स्वर में बोली, संभव है। मैं जो कह रही हूँ, वो आपको मेरी बेवकूफ़ी की बातों मालूम हो रही हो। मैं विश्वास करती हूँ कि ईमानदार लोग अमर होते हैं। मैं समझती हूँ कि कि जिन लोगों ने मुझे ये शानदार जीवन गुजारने का सुख दिया, वे अमर हैं। ऐसा जीवन जो अपनी आश्चर्यजनक जटिलता से, अपने सैकड़ों रूपों के वैविध्य से और उन विचारों के विकास से जो मुझे अपने प्राणों से भी भरकर प्रिय है, रोमांचित कर देता है। शायद हम लोग अपनी भावनाओं को बड़ा संभाल कर रखते हैं। हम लोग अपने विचारों को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं। इसलिए हमारा व्यक्तित्व पूरी तरह विकसित नहीं हो पाता। हम वस्तुओं को तजर्बा करने के बजाय उनकी मीमांसा करने लगते हैं। क्या आज कोई खुशी की बात है तुम्हारे लिए? सोफिया ने मुस्कुराकर पूछा। हाँ, साशा ने जवाब दिया। बहुत ही खुशी की बात मालूम होती है मुझे तो। मैं पूरी रात वेसेल्वोश्चिकोव से बातें करती रही। मुझे पहले वो कभी अच्छा नहीं लगता था। मैं उसे बड़ा उज्जड़ और जाहिल समझती थी और वो था भी। उसके हृदय में हर आदमी के लिए घिनौनी घृणा थी। वो हमेशा हर बात में अपने आप को सबसे ज़्यादा महत्व देता था और बड़े भौंडे और अच्छे तरीके से कहता था, मैं मैं मैं। उसमें एक अजीब से भयानक किस्म की तंग नजरी थी। साशा ने मुस्कुराकर चमकती हुई दृष्टि से देखा।
लेकिन अब क्या कहता है, कामरेड? और आप सुनिएगा कि यह शब्द किस प्रकार कहता है। कुछ लजाकर इतने प्यार से कहता है कि शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। अब वो काफ़ी सीधा हो गया है। उसमें लगन पैदा हो गई है और वो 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 काम करने को व्याकुल है। उसने अपने आप को पहचान लिया है। अपनी खूबियों और खराबियों को अब वो जानता है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि उसमें भाईचारे की सच्ची भावना उत्पन्न हो गई है। साशा की बातें सुनकर माँ को बड़ी प्रसन्नता हुई। वो इतनी कठोर लड़की भी ऐसी कोमल और हंसमुख बन सकती है। किंतु इसके साथ ही दिल में वो जलकर सोचती रही, अंततः पावेल का क्या हुआ? वो अपने सब साथियों के विषय में सोचा है, साशा कहती रही। और जानते हैं आप लोग, उसने मुझे किस बात का विश्वास दिलाने की कोशिश की है? कि हम उन बड़े लोगों को भगाने का इंतज़ाम करना चाहिए। वो कह रहा था कि ये काम बड़ी सरलता से किया जा सकता है। सोफिया ने सिर उठाकर और अधीरता से कहा, साशा की बात तो पते की लगती है। तुम्हारा क्या विचार है? माँ के हाथ में चाय की प्याली काँप गई। साशा भवें सिकोड़कर अपनी उत्सुकता छुपाने की कोशिश करने लगी। यदि वो सच है तो हमें ज़रूर कोशिश करनी चाहिए। हमारा फ़र्ज़ है कि हम चेष्टा करें। उसने एक पल के लिए रुककर बड़े हर्ष से मुस्कुराते हुए कहा, सहसा वो शर्मा गई और बगैर कुछ कहे बैठ गई। मेरी प्यारी बच्ची, माँ ने सोचा और मुस्कुरा दी। सोफिया भी मुस्कुराने लगी और निकोलाई साशा की तरफ़ कनखियों में से देखकर खिसियाने लगा। आँखों ने सिर उठाकर कठोर दृष्टि से देखा। उसका रंग पीला पड़ गया था। उसकी आँखें लाल थी और उसके स्वर में रूखापन था और ऐसा महसूस होता था कि वो बुरा मान गई है। मैं जानती हूँ कि आप लोग मुझ पर हंस रहे हैं, उसने कहा। आप समझते हैं कि मैं अपने निजी स्वार्थ से इस प्रकार करने को कह रही हूँ। तुम ऐसा क्यों सोचती हो, शाशा? सोफिया ने भी चालाकी से पूछा और उठकर उसके निकट चली गई। माँ भी जान गई थी कि साशा बुरा मान गई है। सोफिया को ऐसा नहीं कहना चाहिए था। उसने एक आह भरी और गुस्से से सोफिया की तरफ़ देखा। यदि ऐसा है तो मैं इसका कोई अर्थ नहीं, साशा ने बिगड़ कर कहा। मैं इसमें बिल्कुल भी हाथ नहीं डालूँगी। जब तुम लोग यही समझते हो कि बस बस रहने दो साशा, निकोलाई ने धीरे से कहा। मैं उसके पास जाकर केशों पर हाथ फेरने लगी। साशा ने उसका हाथ पकड़ लिया और अपना तमतमाया हुआ मुख ऊपर उठाया। माँ ने मुस्कुराकर आह भरी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि क्या कहे। सोफिया साशा की बगल में कुर्सी पर बैठ गई और अपना हाथ उसके कंधे पर रख दिया।
तुम अजीब चीज़ हो, उसने रहस्यमयी मुस्कुराहट के साथ साशा की आँखों में आँखें डालकर बताया। तुम्हारे दिल में ये बात कैसे आई? सोफिया ने कहा। लेकिन निकोलाई ने बड़ी ही खरी खरी बात कह दी। अगर मुमकिन हो तो हमें उन्हें भगाने का इंतज़ाम ज़रूर करना चाहिए। लेकिन सबसे पहले तो हमें यह पता करना चाहिए कि जेल में हमारे जो साथी हैं, वे इसके लिए राज़ी हैं भी या नहीं। साशा ने अपना सिर झुका लिया। सोफिया ने सिगरेट जलाई और भाई की ओर कनखियों को देखकर माचिस की सलाई कोने में फेंक दी। उसे क्या आपत्ति हो सकती है? माँ आह भरकर बोली, लेकिन मुझे तो विश्वास नहीं कि ऐसा हो भी सकता है। माँ इसके लिए बड़ी उत्सुक थी। वे लोग उसे यकीन दिलाते कि ऐसा मुमकिन है, लेकिन किसी ने विश्वास नहीं दिलाया। मुझे वेसोवशिकोव से मिलना पड़ेगा, सोफिया ने कहा। कल मैं तुम्हें बता दूँगी कि कब और कहाँ तुम उससे मिल सकती हो, साशा ने कहा। उसका अब करने से क्या फ़ायदा? सोफिया ने कमरे में घूमते हुए कहा। नए छापे खाने में टाइप बिठाने में काम पर लगाया जाएगा। उस वक्त तक वो जंगल के रखवाले के साथ रहेगा। साशा की त्योरियों पर बल चढ़े हुए थे और उसके मुँह पर हमेशा जैसी गंभीरता आ गई थी। वो बड़ी रुखाई के साथ बोल रहा था। परसों जब तुम पावेल से मिलने जाओगी तो पावेल को एक रुक्का दे देना। निकोलाई ने माँ के पास जाकर कहा, माँ, चाय की प्यालियाँ धो रही थी। बात यह है कि हमें यह पता करना है कि मैं जान गई, समझ गई। मैं उसे पर्ची दे दूँगी। अच्छा अब मैं चलती हूँ, साशा ने जल्दी से चुपचाप उससे हाथ मिलाकर कहा और बाहर चली गई। वो इस समय भी बनकर चली जा रही थी और उसके कदमों में एक असाधारण दृढ़ता थी। साशा के चले जाने के बाद सोफिया माँ के कंधे पर हाथ रखकर उसे कुर्सी पर झुलाती रही। नीलोवना, यदि तुम्हारे ऐसी बहू होती तो क्या तुम उसे प्रेम करती? उसने पूछा। काश मैं उन दोनों को बस एक रोज के लिए साथ देख सकती, माँ ने कहा और बड़ी आशा के साथ कहा। उसका गला रुंध गया था। हाँ थोड़ी सी खुशी से तो किसी को कोई नुकसान नहीं होता, निकोलाई ने बड़ी नरमी से कहा। लेकिन थोड़े से इत्मीनान किसे होता है? और जब कोई चीज़ बहुत हो जाती है तो फिर उसकी कदर नहीं रह जाती। सोफिया जाकर पियानो पर बैठ गई और फिर उसने एक निराश धुन छेड़ दी।
दूसरे दिन ही लगभग तीस चालीस व्यक्ति अस्पताल के फाटक पर खड़े अपने साथी की अर्थी निकलने का इंतज़ार कर रहे थे। उनमें से कुछ जासूस भी थे जो उनकी बातें सुन रहे थे और उनके चेहरे, उनका बात करने का तरीका और उनकी बातें अच्छी तरह अपने दिमाग में बैठाते जा रहे थे। सड़क के पास कुछ पुलिस वाले कमर पर पिस्तौल लगाए हुए तैनात थे। जासूसों की इस बेवफाई पर और किसी भी समय अपनी शक्ति पर प्रदर्शन करने को तैयार पुलिस वालों की व्यंग्यपूर्ण मुस्कुराहट पर जन समुदाय को गुस्सा आ रहा था। कुछ लोग अपने क्रोध को मज़ाक में टालने का प्रयत्न कर रहे थे। कुछ लोग गंभीर मुद्रा बनाकर अपनी दृष्टि झुकाए हुए थे कि वे उनके इस अपमानजनक व्यवहार को देखे ही नहीं। और कुछ व्यक्ति ऐसे भी थे जो अपने जज्बातों पर काबू नहीं कर पा रहे थे और इसलिए हाकिमों पर फप्तियाँ कस रहे थे और उन्हें निहत्ती जनता से उसके निकट अपनी जबान के अलावा कोई दूसरा हथियार नहीं होता, कितना डर लगता है। ऊपर सर्दियों का निर्मल आकाश नीचे पतझड़ की पीली पत्तियों से पटी हुई सड़कों को देख रहा था। हवा के झोंके इन पत्तियों को राहगीरों के कदमों के पास इधर उधर उड़ा रहे थे। माँ भीड़ के बीच में खड़ी थी। बहुत कम लोग हैं, बहुत कम। और श्रमिक तो शायद कोई था ही नहीं। वो उन परिचित सूरतों को देखकर दुखी होकर सोचने लगी। द्वार खुला और कुछ लोग ताबूत लेकर बाहर निकले, जिसका ढक्कन लाल फीतों से बंधे हुए हारों से सजा हुआ था। प्रतीक्षा करने वालों ने फ़ौरन अपनी टोपियाँ उतार ली और ऐसा प्रतीत हुआ कि जैसे काली काली चिड़ियों का एक झुंड सहसा उड़ गया हो। एक लंबे कद का पुलिस अफसर, जिसके लाल चेहरे पर काली काली घनी मूछें थीं, लंबे लंबे पग बढ़ाता हुआ जल्दी से भीड़ में घुसा और उसके पीछे पीछे अपने फौजी जूतों की ज़ोर से आवाज़ के साथ पटकते हुए लोगों को ठेलते हुए आगे बढ़े। ये फीते हटा दो भैया। अफसर ने अपनी फटी हुई आवाज़ में आज्ञा दी। मर्द और औरतें उसे घेरे हुए खड़े थे। बाहर हाथ हिला हिलाकर एक दूसरे को ठेलते हुए उत्तेजित स्वर में बातचीत कर रहे थे। माँ की आँखों के आगे लोगों के पीले उत्तेजित चेहरे नाच रहे थे। लोगों के होंठ काँप रहे थे। एक औरत के गालों पर आँसू ढलक रहे थे। हिंसा का नाश हो! किसी नवयुवक ने चीख कर कहा, पर उसकी आवाज़ शीघ्र ही बहस के शोर में डूब गई। माँ के हृदय में जैसे किसी ने डंक मार दिया हो। उसके पास ही खड़े नौजवान को, जो खराब वस्त्र पहने था, संबोधित करके गुस्से से कहा, वे हमें अपनी इच्छा का अंत्येष्टि संस्कार भी नहीं करने देते। कितने शर्म की बात है। लोगों की उत्तेजना बढ़ती गई। लोगों के सिरों के ऊपर ताबूत का ढक्कन डगमगा रहा था। लाल फीते हवा में लहरा रहे थे और नीचे लोगों के सिरों तथा चेहरों को छू रहे थे। सूखे रेशम की सरसराहट सुनाई दे रही थी। ऐसा महसूस होता था कि मानो रेशम के फीते स्वयं घबरा रहे हों। माँ को डर हुआ कि कहीं टक्कर ना हो जाए। वो दाएँ बाएँ खड़े लोगों को संबोधित करते जल्दी जल्दी बड़बड़ाती रही। यदि ये लोग यही चाहते हैं तो भाड़ में जाएँ। फीते दे दो इन्हें। हम ही लोग सबर कर लेंगे। किसी की आवाज़, तेज आवाज़ इस शोरगुल को चीरती हुई सुनाई पड़ी। हम मांग करते हैं कि हमें अपने साथी की कब्र तक उसके साथ जाने का हक दिया जाए। अपने उस साथी की कब्र तक जिसे तुम लोगों ने जुल्म ढाकर मार डाला। किसी ने ऊँची आवाज़ में गाना शुरू कर दिया। बलिदान तुम्हारा उच्च महान। फीते उतार लो। याकोवलेव, काट तो फीते। एक तलवार साय से चली। माँ ने आँख मूंद ली। वो सोच रही थी कि खलबली मच जाएगी, मगर लोग सिर्फ़ घिरे भेड़ियों की तरह दांत निकालकर बड़बड़ाते रहे। खामोशी से सिर झुकाए वे आगे बढ़ते गए और उनके घिसटते हुए कदमों की आवाज़ हवा में गूंजने लगी। लोगों के सिरों के ऊपर ताबूत का ढक्कन तथा उस पर फूलों के कुचले हुए हार हवा में लहरा रहे थे और उनकी बगल में घुड़सवार सिपाही ऐंठते हुए चले जा रहे थे। माँ रास्ते के किनारे पटरी पर चल रही थी। इस ओर से उसे ताबूत दिखाई नहीं दे रहा था। देखते देखते जनाजे के चारों ओर भीड़ बढ़ गई और पूरी सड़क खचाखच भर गई थी। घुड़सवार पुलिस वालों की भूरी आकृतियाँ पीछे रह गई थीं और जुलूस के दोनों तरफ़ पुलिस वाले अपनी तलवारों के दस्तों पर हाथ रखे चले जा रहे थे। हर ओर माँ को जासूसों की चिर परिचित आँखें दिखाई दे रही थीं और जो लोगों के चेहरों को बड़े ध्यान से देख रहे थे। दो व्यक्तियों ने शोक में डूबे हुए स्वर में गाना आरंभ किया। विदा साथी विदा। गाने की ज़रूरत नहीं, किसी ने चिल्लाकर कहा। हम लोग खामोशी से जुलूस में चलें। इस आवाज़ में बड़ा रौब था। दुनिया में डूबा हुआ गाना बंद हो गया। लोगों का वार्तालाप भी बंद पड़ गया। सड़क के पत्थरों पर बस लोगों के बेजान कदमों की सपाट आवाज़ सुनाई दे रही थी। वो आवाज़ लोगों के सिरों के ऊपर से उठती हुई निर्मल आकाश में गूंजने लगी और वातावरण जैसे दूर से आती हुई तूफ़ान की पहली गरज से काँप गया।
प्रतिक्षण तीव्र हुई ठंडी हवा, गर्द और शहर की सड़कों का सारा कूड़ा उठाकर लोगों पर झोंक रही थी। हवा के झोंकों में उनके बाल और कपड़े उड़ रहे थे। उनके लिए आँखें खोलना भी असंभव हो गया था। हवा के थपेड़े उनके पाँव में लिपटे जा रहे थे। ये खामोश जनाजा जिसके साथ न पादरी था और न शोक के मर्म स्पर्शी की थी। ये विचार मग्न चेहरे और चढ़ी हुई त्योरियाँ। इन सबको देखकर माँ का हृदय भयभीत हो उठा। उसके हृदय में कुछ विचार धीरे धीरे चक्कर काट रहे थे और वो उन्हें उदास शब्दों में प्रकट कर रही थी। बस थोड़े हैं आप सच के लिए लड़ने वाले। वो सिर झुकाए बढ़ी जा रही थी और उसे ऐसा लग रहा था कि वे येगोर को नहीं बल्कि किसी और चीज़ को दफन करने जा रहे हैं। किसी ऐसी चीज़ को जो उसे बहुत प्यारी थी और उसके लिए काफ़ी ज़रूरी थी। उसके अपने दिल में एकाकीपन का दुख महसूस हुआ। उसके हृदय में उन लोगों के लिए जो येगोर को दफन करने जा रहे थे, विरोध की एक जुटी हुई भावनात्मक भावना उत्पन्न हुई। येगोर परमात्मा में यकीन नहीं रखता था, माँ ने सोचा। ये लोग भी कोई ईश्वर में यकीन नहीं रखते। वो इस बात के विषय में और ज़्यादा सोचना नहीं चाहती थी। इसलिए इसने आह भरकर यह भारी बोझ अपने सीने पर से उतार देने की चेष्टा की। हे ईश्वर, हे मसीह, क्या ये हो सकता है कि मैं भी इन लोगों की तरह वे कब्रिस्तान में पहुँचे और कुछ देर तक कब्रों के बीच एक पतले पतले रास्ते में घूमते हुए एक खाली जगह पर पहुँचे, जहाँ चारों ओर नीची नीची सफ़ेद सलीबें लगी हुई थी। चुपचाप वे एक नई खुदी हुई कब्र के चारों तरफ़ भीड़ लगाकर खड़े हो गए। कब्रों के बीच जीवित लोगों की ये गंभीर खामोशी किसी भयानक घटना की चेतावनी दे रही थी, जिसके कारण माँ के हृदय की स्पंदन रुक सी गई थी। सलीबों के बीच से हवा गरजती और सीटी बजाती हुई गुजर रही थी और ताबूत के ढक्कन पर कुचले हुए फूलों से अटखेलियाँ कर रही थी। पुलिस वाले अपने अफसर पर दृष्टि जमाए अटेंशन की मुद्रा में खड़े हो गए। एक लंबा सा नौजवान, जिसका चेहरा पीला, भवें घनी और बाल लंबे थे, कब्र के सिरे पर आकर खड़ा हो गया।
सुनिए, पुलिस अफसर ने भर्राई हुई आवाज़ में कहा। साथियों, नौजवान ने ऊँची आवाज़ में कहना शुरू कर दिया। जरा रुकिए, अफसर ने चिल्लाकर कहा। मैं स्पष्ट कह देता हूँ कि यहाँ भाषण देने की इजाज़त नहीं दे सकता मैं। मैं सिर्फ़ कुछ शब्दों को कहूँगा, नौजवान ने शांत भाव से जवाब दिया। साथियों, आइए हम अपने मित्र और गुरु की कब्र पर सौगंध खाएँ कि उसने जो कुछ सिखाया है उसे कभी नहीं भूलेंगे। हम में से हर एक पूरी आयु उस ताकत की कब्र खोदता रहेगा जो हमारी मातृभूमि की सारी मुसीबतों की जड़ है। वो पापी जालिम शक्ति है, जार की निरंकुशता। गिरफ़्तार कर लो इन्हें, अफसर ने कहा, लेकिन उसकी आवाज़ बहुत सी आवाजों के शोर में डूब गई। जार शाही मुर्दाबाद! पुलिस वाले भीड़ को चीरते हुए वक्ता की ओर बढ़े। उसके साथी उसके बचाव के लिए उसके चारों ओर सटकर खड़े थे। आज़ादी जिंदाबाद! उसने हाथ हिलाकर नारा लगाया। माँ धक्का खाकर एक तरफ़ को हट गई। भयभीत होकर एक सलीब का सहारा लेकर खड़ी हो गई और उसने अपनी आँखें बंद कर ली। वो सोच रही थी कि किसी भी पल उस पर वार होगा। कोलाहल से उसके कान फटे जा रहे थे। उसके पांवों तले धरती खिसकी जा रही थी। तेज हवा और डर के कारण वो सांस भी ठीक से नहीं ले पा रही थी। पुलिस वालों की सीटियाँ खतरे की सूचना दे रही थी। अफसर कर्कश स्वर में आज्ञाएँ दे रहे थे। औरतें और चीख रही थी। चार दीवारी की लकड़ियाँ चरमरा रही थी और सूखी मिट्टी पर भारी जूतों की धमक सुनाई दे रही थी। यह सब कुछ इतनी देर तक होता रहा कि माँ वहाँ आँखें बंद किए खड़े रहने की पीड़ा को और ज़्यादा बर्दाश्त न कर सकी। उसने नज़र उठाकर देखा और बाहें फैलाकर एक चीख मारकर आगे बढ़ी। कुछ ही दूर पर कब्रों के बीच एक पतली सी गली में पुलिस वालों ने उस नवयुवक को घेर लिया था, जो आदमी उसे बचाने के लिए बढ़ते थे, उन्हें मार मार कर पीछे ढकेल रहे थे। नंगी तलवारें बड़ी क्रूरता से चमक रही थी, कभी व्यक्तियों के सिरों पर चमकती और कभी बीच में धंस जाती। बेंत और चार दीवारी की टूटी हुई लकड़ियाँ हथियारों की भांति प्रयोग की जा रही थी। लोग शोर मचाते हुए पागलों की तरह इधर उधर भाग रहे थे और उस नौजवान का पीला चेहरा इस पूरे नजारे पर छाया हुआ था। भावोत्तेजना के इस तूफ़ान को चीरता हुआ उसका पक्का स्वर सुनाई दिया। साथियों, अपनी ताकत बरकरार मत करो। लोगों ने उसकी बात पर ध्यान दिया और अपनी लकड़ियाँ छोड़ छोड़कर वहाँ से भागने लगे। लेकिन माँ किसी अदम्य शक्ति से प्रेरित होकर आगे बढ़ती रही। उसने देखा कि निकोलाई अपनी टोपी गुद्दी की ओर सरकाए उत्तेजित जनसमूह को पीछे धकेल रहा है।
क्या तुम लोग पागल हो गए हो? उसने लोगों को डांटते हुए कहा, शांत हो जाओ, अरे शांत हो जाओ। माँ को ऐसा महसूस हुआ कि जैसे उसके हाथ पर खून लगा हुआ था। निकोलाई इवानोविच, यहाँ से भाग जाओ, माँ ने उसकी तरफ़ झपटते हुए चिल्लाकर कहा। कहाँ जा रही हो? मार खा जाओगी। किसी ने माँ के कंधे पर हाथ रखा और उसने मुड़कर देखा तो सोफिया नंगे सिर, केश बिखरा एक लड़के का हाथ पकड़े उसकी बगल में खड़ी थी। वो लड़का जो अभी बिल्कुल बच्चा ही था, अपने चेहरे पर से रक्त पहुँच रहा था। अब मुझे छोड़ दो, कोई बात नहीं है, वो थरथराते हुए होंठ से बुदबुदा रहा था। लो, उसे संभालो और हमारे घर पहुँचा दो। लो ये रुमाल, अपनी मुँह पर पट्टी बाँध देना, सोफिया ने जल्दी से कहा और लड़के का हाथ माँ के हाथ में थमाकर वहाँ से भाग गई। जल्दी से जाओ, नहीं तो गिरफ़्तार कर लेंगे, उसने पीछे मुड़कर माँ से चीख कर कहा। लोग कब्रिस्तान में चारों तरफ़ तितर बितर हो गए थे और पुलिस अपनी भारी बूट पटकते हुए कब्रों के बीच इधर से उधर भाग रहे थे। उनके लंबे लंबे कोटों के दामन उनके पाँव में बार बार उलझ रहे थे और वे अपनी तलवारें चमकाते हुए गालियाँ बक रहे थे। लड़का भेड़िए की तरह उन्हें देख रहा था। ज, जल्दी करो, माँ ने रुमाल से अपना मुँह पोंछकर कहा। तुम मेरी फ़िक्र मत करो, ज़्यादा चोट नहीं लगी है, उसने खून थूकते हुए कहा। उसने तलवार के मुँह से मुझे मारा था, किंतु उसे भी मैंने मज़ा चखा दिया। मैंने इतने ज़ोर से लकड़ी मारी कि वो चीख उठा। तुम लोग जाओ यहाँ से। उसने अपनी रक्त से भरी मुट्ठी हिलाते हुए चीख कर कहा, अभी तो कुछ नहीं हुआ, आगे देखो, एक बार जहाँ हम सब मजदूर उठ खड़े हुए तो बिना लड़े ही हम तुम्हारा सफाया कर देंगे। जल्दी करो। माँ ने कब्रिस्तान की चार दीवारी के छोटे से द्वार की तरफ़ बढ़ते हुए कहा। वो कल्पना कर रही थी कि चार दीवारी के पार खुले रेत में पुलिस उनकी प्रतीक्षा में बैठी होगी और उनके निकलते ही वे झपट पड़ेंगे और उन दोनों को काफ़ी मारेंगे। मगर फाटक पर पहुंचकर जब उसने चारों ओर खेत में नज़र दौड़ाई, जहाँ सर्दियों की गोधूली बेला झुटपुटा फैला हुआ था, तो उसे निस्तब्धता और निर्जनता के अलावा कुछ दिखाई ही नहीं दिया। लाओ मैं पट्टी बाँध देता हूँ, उसने लड़के से कहा। रहने दो, मुझे कोई चोट से थर्म शर्म नहीं आती, लड़के ने कहा। बराबर की लड़ाई हुई, उसने मुझे मारा और मैंने उसे मारा। माँ ने जल्दी से जख्म पर पट्टी बांधी। लड़के का खून देखकर उसका हृदय संवेदना से भर उठा और जब उसने तजुर्बा किया कि उसका खून कितना गर्म और गाढ़ा था तो उसके जिस्म में झुरझुरी सी दौड़ गई। वो बिना कुछ बोले उसके साथ जल्दी जल्दी खेत को पार कर गई।
कामरेड, आप मुझे कहाँ ले जा रही हैं? लड़के ने अपने मुख पर से पट्टी हटाते हुए बड़े अकड़ कर पूछा। मैं अकेला चला जाऊँगा। किंतु माँ ने अनुभव किया कि लड़के के हाथ काँप रहे थे और उसके पाँव लड़खड़ा रहे थे। वो निरंतर बातें करता जा रहा था और उत्तर की प्रतीक्षा किए बिना प्रश्न पूछता जा रहा था। उसका स्वर दुर्बल होता जा रहा था। आप कौन है? मैं तो ठठेरा हूँ और मेरा नाम इवान है। येगोर इवानोविच के मंडल में हम तीन थे। कुल मिलाकर हम ग्यारह थे, किंतु ठठेरे हम तीन ही थे। हमें वो बहुत अच्छा लगता था। मैं मैं ईश्वर से यकीन नहीं रखता था। फिर भी मैं विनती करता हूँ कि भगवान उसकी आत्मा को शांति दे। एक सड़क पर पहुंचकर माँ ने किराए की गाड़ी कर ली तथा ईवान को उसमें बैठाकर आहिस्ता से उसके कार में बुदबुदाया। कुछ बोलना नहीं। ये कहकर सतर्कता से उसके मुँह पर पट्टी बाँध दी। वो अपना हाथ उठाकर मुँह के पास तक ले गया, पर फिर उसे गोद में ढीला छोड़ दिया। उसमें पट्टी खोलने की शक्ति शेष नहीं रह गई थी। पट्टी की तहों के पीछे से वो बुदबुदाता रहा। दोस्तों, ये मत समझ लेना कि मैं कभी भी इस बात को भूल जाऊँगा कि उसके आने से पहले यहाँ तितोविच नाम का एक विद्यार्थी था जो हम सबको पढ़ाया करता था। राजनीतिक अर्थशास्त्र। उसे उसे बंदी बना लिया गया। माँ ने अपनी बाह इवान के गले में डालकर उसका सिर और अपने सीने से लगा लिया। लड़का अचानक निढाल होकर पड़ा रहा और बिल्कुल खामोश हो गया। माँ ने भय विमूढ़ होकर चारों ओर घबरा कर देखा। उसे डर लग रहा था कि पुलिस वाले किसी कोने से निकलकर झपटते हुए उसके पास आ जाएँगे और इवान के सिर पर पट्टी बंधी देखकर उसे पकड़कर मार डालेंगे। नशे में है, गाड़ीवान ने अपने स्थान पर बैठे बैठे ही पीछे मुड़कर पूछा और बड़ी सहृदयता से मुस्कुरा पड़ा। हाँ आ, बहुत ज़्यादा पीली है, माँ ने आ भरी। हाँ तुम्हारा बेटा है? जी हाँ, जूते बनाता है। मैं रसोईदारिन हूँ। बड़ी कठिनाई की ज़िंदगी है तुम्हारी। ओह, चल भाई चल। चाबुक पटक कर गाड़ीवान ने फिर पीछे मुड़कर देखा। कुछ सुना तुमने? अभी कब्रिस्तान में जो लड़ाई हुई, उसने धीमी आवाज़ में पूछा। मैं सुना है कि लोग किसी राजनीतिक आदमी को दफन करने गए थे। उन्हीं में से था कोई?
जो बड़े बड़े लोगों के खिलाफ है। कोई झगड़ा है उनका उन लोगों के साथ। ऐसा लगता है कि जो लोग से दफन करने आए थे, वे सब एक ही आदत के लोग थे। एक ही प्रकार के साथी थे एक दूसरे के। वे नारे लगाने लगे, सरकार मुर्दाबाद, जनता को लूटने वालों का नाश हो। पुलिस ने लाकर उन लोगों को पीटना शुरू कर दिया। सुना है कि कुछ लोग तो तलवार से भी मर गए, लेकिन पुलिस की पिटाई हुई। वो एक क्षण के लिए खामोश रहा। मुर्दों को भी इस प्रकार सताते हैं, उसने भयातुर स्वर में कहा और बड़े आश्चर्य से अपना सिर हिलाने लगा। हाँ मुर्दों को भी चैन नहीं लेने देते। सड़क के किनारे पर गाड़ी की खड़खड़ से ईवान का सिर आहिस्ता से माँ के सीने से टकराया। गाड़ीवान आहिस्ता से पीछे मुड़ा और अपनी जगह पर बैठा बड़बड़ाता रहा। लोगों में बेचैनी उत्पन्न हो गई है। गड़बड़ी फैलती जा रही है। कल रात हमारे एक पड़ोसी के यहाँ राजनीतिक पुलिस वाले आए थे। सुबह तक वो एक एक वस्तु को उलट पलट कर तलाशी लेते रहे और चलते वक्त एक लोहार को अपने साथ लेते गए। लोग कहते हैं कि आधी रात को उसे ले जाकर नदी में डुबो देंगे। बेचारा वो लोहार काफ़ी भला आदमी था। क्या नाम था उसका? माँ ने पूछा। ओ, उस लोहार का? उसका नाम था सावेल येवचेंको। अभी उसकी उम्र ज़्यादा नहीं थी, लेकिन जानता वो बहुत था। प्रतीत होता है कि कुछ जानना भी जुर्म है। वो हम लोगों के पास आकर कहता था, तुम कोचवानों की भी किस प्रकार की ज़िंदगी है? हम कहते हैं, कुत्तों से बदतर। बस गाड़ी यहीं रोक दो, माँ बोली। गाड़ी को झटका लगने से ईवान की आँखें खुल गई और वो धीरे से कराहा। अरे भाई, बिल्कुल ही धुत है, गाड़ीवान बोला। वोदका से यही हालत होती है। बड़ी कठिनाई से ईवान लड़खड़ाता हुआ आँगन में पहुँचा। मैं मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैं अकेला चला जाऊँगा। वो प्रतिरोध करता रहा। सोफिया पहले ही घर पहुँच गई थी। वो बहुत घबराई हुई और उद्विग्न थी और दांतों में सिगरेट दबाए हुए थी। घायल लड़कों को कोच पर लिटाकर उसने जल्दी से उसके सिर की पट्टी खोली और सिगरेट के धुएँ के कारण आँखें मिचमिचाकर आदेश देने लगी।
इवान दनीलोविच, वो आ गया। नीलोवना, थक गई तुम? भय खा गई थी? क्यों? अच्छा आप आराम कर लो। निकोलाई, नीलोवना को एक गिलास में थोड़ी सी पोर्ट दे दो। माँ पर जो गुजरी थी, उसका आघात अभी तक उसके दिल से दूर नहीं हुआ था। उसे सांस लेने में कठिनाई हो रही थी और सीने में तीव्र पीड़ा हो रही थी। हम्म फ़िक्र ना करो, उसने बुदबुदा कर कहा। पर उसके रोम रोम में यह इच्छा समाई हुई थी कि कोई उसकी देखभाल करे। उसने बड़े प्रेम से छोटी छोटी आवश्यकता की तरफ़ ध्यान दिया था। निकोलाई, जिसके हाथ पर पट्टी बंधी थी, दूसरे कमरे में से आया और माँ ने देखा कि उसके साथ डॉक्टर इवान दनीलोविच भी था, जिसके उलझे बाल सही के कांटों की तरह खड़े थे। वो सीधे इवान के निकट गया और झुककर उसे देखने लगा। पानी, उसने कहा, बहुत सा पानी ले आओ और थोड़ी सी रुई तथा साफ़ कपड़ा। वो किचन में चली गई, पर निकोलाई ने बाह पकड़कर उसे खाने के कमरे में पहुँचा दिया। वो काम सोफिया को करने को कहा गया था। उसने बड़ी शालीनता से कहा, मेरा विचार है कि तुम बहुत परेशान हो। क्यों, हो ना? उसकी सहानुभूति भरी पैनी दृष्टि के आगे माँ अपने आप को वश में नहीं रख सकी। ओह, क्या हो गया है? उसने सिसककर रोते हुए कहा, लोगों को उन्होंने कितनी बेरहमी से मारा। उनको तलवार से काट कर रख दिया। मैंने सब देखा। निकोलाई ने माँ को शराब का गिलास देते हुए सिर हिलाकर कहा, दोनों ही ओर लोग पागल हो गए थे। किंतु तुम परेशान मत हो। वे तलवार के चपटे से मार रहे थे। मालूम होता है कि केवल एक व्यक्ति को गहरी चोट आई है। मैंने उसे अपनी आँखों से देखा था और मैं उसे लड़ाई में से बाहर निकल आया। निकोलाई की बात से माँ को बहुत हौसला बंधा। कमरे के सुखकर और प्रकाशमय माहौल से भी उसके दिल को काफ़ी शांति मिली। उसने बड़ी कृतज्ञता से निकोलाई को देखा। तुम्हें भी मार पड़ी? माँ ने कहा। नहीं, मेरा हाथ तो शायद मेरी ही गलती की वजह से कट गया। मैंने लापरवाही से अपना हाथ किसी चीज़ पर मार दिया था। थोड़ी सी खाल उधड़ गई। आ, लो चाय पी लो। बाहर ठंडक है। और तुम वस्त्र भी ठीक से नहीं पहने हो। माँ ने प्याली लेने के लिए हाथ बढ़ाया और देखा कि उसकी उंगलियों पर रक्त सूख गया था। उसने जल्दी से अपना हाथ खींचकर अपनी गोद में रख लिया। उसका साया भीगा हुआ था। उसकी भवें ऊपर को चढ़ आई थीं और वो आँखें फाड़कर अपनी उंगलियों को देखती रही। उसका हृदय ज़ोर से धड़क रहा था और उसे चक्कर आ रहा था।
पावेल भी मुमकिन है ये लोग उसके साथ भी ऐसा बर्ताव ही करें? इवान दनीलोविच वास्कट पहने और कमीज की आस्तीनें समेटे हुए कक्ष में दाखिल हुआ। उसने निकोलाई के मूक प्रश्न का उत्तर बड़ी ऊँची आवाज़ में दिया। चेहरे पर का घाव तो कुछ खास गहरा नहीं है, मगर उसकी खोपड़ी की हड्डी चटक गई हालाँकि ज़्यादा चोट नहीं लगी है, बहुत जीवट आदमी है, मगर खून बहुत बह गया है, इसे अस्पताल न भेज दें। क्यों? यहीं रहने में क्या दुख है? निकोलाई ने कहा। आज तो सही है और शायद कल भी, लेकिन फिर उसके पश्चात से ज़्यादा सरलता इसी में होगी कि वह अस्पताल में रहे। मुझे मरीजों को उनके घर जाकर देखने की फुर्सत नहीं मिलती। कब्रिस्तान वाली घटना के बारे में तुम एक पर्चा तैयार कर सकते हो। तैयार कर दूँगा, निकोलाई ने कहा। माँ खामोशी से उठकर रसोई की तरफ़ चल दी। कहाँ जा रही हो नीलोवना? निकोलाई ने बड़े आग्रह से उसे रोककर कहा। सोफिया तुम्हारी सहायता के बिना ही सारा कार्य कर लेगी। माँ ने उसे एक नज़र देखा और कांपते हुए तथा विचित्र तरीके से हंसकर कहा, मैं रक्त से लथपथ हूँ। अपने कमरे में कपड़े बदलते समय वो इस बात पर आश्चर्य करती रही कि ये लोग इतने बेफिक्र रहते हैं और इतनी भयानक बातों को कैसे इस तरह हंसकर बर्दाश्त कर लेते हैं। इन ख्यालों ने उसकी उद्विग्नता को शांत कर दिया और उसके दिल से भय दूर हो गया। जब वो उस कमरे में आई जहाँ वो घायल लड़का लेटा हुआ था तो उसने देखा कि सोफिया झुककर उससे कुछ बातचीत कर रही है। कामरेड, व्यर्थ की बहस ना करो, वो कह रही थी। मेरी वजह से औरों को पीड़ा नहीं होती होगी, उसने दबी जबान में प्रतिरोध किया। अच्छी बातें करो, तुम्हारे लिए अच्छा है। माँ सोफिया के कंधे पर हाथ रखे उसके पीछे खड़ी थी और लड़के के सफ़ेद मुँह को देखकर मुस्कुरा रही थी और लड़का सोफिया को बताने लगी कि गाड़ी में बैठकर जब वो ना जाने कैसी कैसी भयंकर बातें बुड़बुड़ा रहा था, तब वो कितना डर गई थी। इवान की आँखें बुरी तरह चल रही थी। मैं मैं भी कितना बेवकूफ़ हूँ, उसने शर्माते हुए कहा। अच्छा अब हम लोग जा रहे हैं, सोफिया ने उसे कंबल उड़ाते हुए कहा। अब तुम सो जाओ। वे बैठक में चले गए और बड़ी देर तक की घटनाओं पर चर्चा करते रहे। उन्होंने उसको अतीत की बात समझ लिया था और वे दृढ़ विश्वास के साथ भविष्य की तरफ़ देख रहे थे और अगले दिन के काम की योजनाएँ बना रहे थे। चेहरे पर थकान को चिन्ह होने पर भी उनके ख्यालों में साहस था और काम की बातें करते वक्त वे खुद अपने प्रति असंतोष को छिपाने की कोई चेष्टा नहीं कर रहे थे। डॉक्टर कुछ घबराकर कुर्सी का पहलू बदलकर बैठ गया।
आजकल केवल प्रचार ही काफ़ी नहीं है। उसने अपने ऊँचे और तीखे स्वर में कुछ नरमी लाने की चेष्टा करते हुए कहा, <clears throat> नौजवान मजदूर ठीक है, ठीक ही कहते हैं। हमें अपने आंदोलन क्षेत्र को विस्तृत करना चाहिए। मैं आपसे कहता हूँ, मजदूर ठीक है? निकोलाई ने त्योरियों पर बल डालकर डॉक्टर से कहा, हर तरफ़ यही शिकायत आती है कि पढ़ने के लिए काफ़ी चीज़ें नहीं मिलती। फिर भी हम अभी तक एक अच्छा सा छापा खाना नहीं खोल पाए। लुदमिला काम करते करते अपनी जान दिए जा रही है। यदि हमने उसकी मदद करने के लिए कोई आदमी ना दिया तो किसी रोज वो बीमार हो जाएगी। वेसुवशिकोव के विषय में क्या ख्याल है? सोफिया ने पूछा। तीनों कुछ बोले बिना कई क्षण तक उसे देखते रहे। ये भी अच्छा ख्याल है, सोफिया ने खुश होकर कहा। नहीं, वो नीलोवना, ये काम तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल है, निकोलाई ने रुखाई से कहा। तुम्हें शहर से बाहर रहना पड़ेगा, जिसका मतलब है कि तुम पावेल से नहीं मिल सकोगी। और फिर आमतौर पर भी इससे पावेल को कोई हानि तो नहीं होगी? माँ ने आ भरकर कहा। तुम सच पूछो तो मेरे लिए भी उससे मिलने जाना एक परेशानी है। मुझे उससे बात करने नहीं दी जाती। बस मैं वहाँ खड़े खड़े मूर्खों की तरह उसे देखती रहती हूँ और वे लोग मेरे मुँह को घूरते हैं कि मैं उससे कोई ऐसी बात ना कह दूँ जो मुझे नहीं कहनी चाहिए। पिछले कुछ दिन की भाग दौड़ में वो बिल्कुल थककर चूर हो गई थी। इसलिए शहर के कोलाहल से दूर रहने की संभावना मौजूद होते ही उसने सोचा कि ये अवसर हाथ से नहीं जाने देना चाहिए। पर निकोलाई ने वार्तालाप का विषय बदल दिया। इवान, तुम क्या सोच रहे हो? उसने डॉक्टर को संबोधित करते हुए कहा। डॉक्टर ने अपना झुका हुआ सिर ऊपर को उठाया। हम्म, मैं सोच रहा था कि हम लोग कितने थोड़े हैं। उसने उदास स्वर में उत्तर दिया। हमें अधिक मेहनत से काम करना होगा। हम पावेल और अंद्रेई को भी राज़ी करना चाहते हैं कि वे जेल से भाग आए। वे दोनों बहुत काम के हैं। हम उन्हें इस तरह बेकार नहीं बैठाए दे सकते हैं। निकोलाई ने भवें सिकोड़कर अपना सिर हिलाया और एक दृष्टि माँ पर डाली। यह समझकर कि वे लोग उसके सामने उसके पुत्र के विषय में बातें करने में संकोच करते थे। माँ उठकर वहाँ से चली गई।
उसे इस बात का एहसास था कि उन्होंने उसकी इच्छा को ठुकरा दिया था। वो आँखों को खोले, बिस्तर पर लेटी हुई थी और उनकी फुसफुसाहट सुन रही थी। उसका हृदय आतंक से भर उठा। उस रोज की अशुभ सूचक घटनाएँ उसकी समझ में बिल्कुल नहीं आ रही थी, लेकिन वो इसके बारे में सोचना नहीं चाहती थी। दिन की उद्विग्न करने वाली सारी स्मृतियों को दूर हटाकर वो सिर्फ़ पावेल के विषय में सोचने लगी। वो चाहती थी कि वो आज़ाद हो जाए, पर साथ ही उसे यह भी डर लगता था। उसे ऐसा आभास होता था कि उसके चारों ओर की सारी घटनाएँ एक चरम बिंदु की ओर किसी भीषण संघर्ष की ओर बढ़ रही थी। लोग अब तक धैर्यपूर्वक सब कुछ सहन करते आए थे, पर अब भविष्य की आशंका से उनकी भावनाओं में एक उत्तेजना आ गई थी। उनकी झुंझलाहट काफ़ी बढ़ गई थी। चारों ओर उसे तरह तरह के शब्द सुनाई देते थे और हर चीज़ से असंतोष टपकता था। जब भी कोई पर्चा बांटता तो बाज़ार में, दुकानों में, सेवकों और दस्तकारों के मध्य उस पर गर्मा गर्म बहस होती। शहर में जब भी कोई बंदी होता तो लोग भयभीत और चिंतित होकर इस पर बहस करते कि ऐसा क्यों हुआ। कभी कभी अनजाने ही उनकी बातों में हमदर्दी की झलक उत्पन्न हो जाती। अधिकाधिक वो साधारण व्यक्तियों को ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हुए सुनती जिसके सुनकर उन्हें स्वयं जमाने से डर लगता था। विद्रोह, समाजवादी, राजनीतिक आदि। अगर कोई इन शब्दों का प्रयोग व्यंग के साथ करता तो उस व्यंग के पीछे कौतूहल छुपा होता। यदि ईर्ष्या के साथ करता तो उस द्वेष के पीछे भय छुपा होता। और यदि सोच समझकर इनका प्रयोग करता तो उस विचारशीलता में उम्मीद भी होती और चुनौती भी। गतिहीन जीवन के इस अंधकार में चल विस्तार पर असंतोष के घेरे धीरे धीरे बढ़ते गए, जो ख्याल अब तक दबे हुए थे, फिर जाग पड़े और दिन की घटनाओं को चुपचाप स्वीकार कर लेने की अब तक की प्रवृत्ति भंग हो गई। दूसरों की अपेक्षा माँ इस बात को ज़्यादा अच्छी तरह समझती थी, क्योंकि जीवन की क्रूर विधि का ज्ञान उसे दूसरों की अपेक्षा अधिक था और अब जीवन में बढ़ती हुई विचारशीलता और असंतोष को देखकर वो खुश भी हुई और भयभीत भी। प्रसन्न इसलिए कि इसमें अपने पुत्र के प्रयासों का फल दिखाई देता था और भयभीत इसलिए कि वो जानती थी कि यदि वो जेल से भाग निकला तो वो फिर इस संघर्ष में सबसे आगे जा खड़ा होगा, जहाँ खतरा सबसे ज़्यादा था और वहाँ वो मारा जाएगा।
कभी कभी उसके बेटे की आकृति कहानियों के नायकों का रूप धारण कर लेती और वे सभी अच्छे और प्रेरणामय अल्फाज जो उसने अपने जीवन में सुने थे, वे सभी व्यक्ति जिनको उसने अपने जीवन में सराहा था और वे सभी ज्योतिर्मय तथा वीरता पूर्ण बातें जिनसे वो परिचित थी, उसके बेटे की आकृति में मूर्त हो चुकी थी। उस वक्त उसका मन गर्व और ममता से भर उठता और वो चुपचाप भाव विह्वल होकर उसकी कल्पना करने लगती। सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो सोचती। किंतु फिर उसकी मातृत्व की भावना बृहत्तर मानवता के प्रति उसकी भावनाओं को उसके हृदय से दूर कर देती, उन्हें इस तरह नष्ट कर देती जैसे कि वे किसी प्रचंड ज्वाला में भस्म हो गई हों। और उसकी अद्दात भावनाओं की राख में सिर्फ़ यही एक व्यथित विचार स्पंदन करता रहता था। वे उसे मार डालेंगे, वे उसे मार डालेंगे।